हेलो बच्चों, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मस्ती से पढ़ाई कर रहे होंगे और सेकंड अटेम्प्ट अब बहुत ही पास आ गया है, तो अपनी मेहनत को भी उसी हिसाब से और भी बढ़ाते जाइएगा। और आज हम करने वाले हैं शंखनाद सीरीज में one shot on straight line. तो आज का वीडियो रिकॉर्डेड है, है ना, तो इसलिए इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। और इसमें जो हमने क्वेश्चन लिए हैं that is from JEE Main 2023, right. तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चेक कर लीजिएगा शंखनाद का जो भी प्लेलिस्ट है। और साथ ही साथ इसके साथ आप क्या कर सकते हैं, ऑफकोर्स आपको पता होगा संकल्प पीवाईक्यू सीरीज में जो Straight Line है उसको आप कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसमें हम लोग दोनों ही चीजें करते हैं, जैसा कि आपको पता है कि हम थ्योरी भी करते हैं और इलस्ट्रेशंस भी करते हैं, राइट। और वो भी JEE Main PYQs के और 2023 वाले हम मेनली ले रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बिल्कुल सिंपल सी बात से, है ना। कोऑर्डिनेट सिस्टम की अगर हम बात करें गाइस, तो of course rectangular Cartesian coordinate system की बात करते हैं। एक्स कोऑर्डिनेट को आप सभी को पता है एब्सिसा बुलाते हैं, है ना, ठीक है। एक्स एक्सिस एक्स कोऑर्डिनेट को एब्सिसा बुलाते हैं और वाई को क्या बुलाते हैं, ऑर्डिनेट बुलाते हैं। तो मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा बड़ी बात नहीं है, first quadrant, second, third, fourth, ये सब आपको आइडिया होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। फिर एक होता है पोलर सिस्टम, I hope आपको पता होगा, नहीं भी पता है तो देख लीजिए फटाफट से, है ना। पोलर सिस्टम, पोलर सिस्टम जैसे कि हम जैसे कि हम जैसे कि हम जैसे कि हम कार्टेशियन प्लेन में x कॉमा वाई से रिप्रेजेंट करते हैं, पोलर में हम r कॉमा थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे हम कार्टेशियन में क्या बोलते हैं x कॉमा वाई, तो पोलर में हम क्या बोलते हैं r कॉमा थीटा। तो अब उसके इक्विवेलेंस देख लेते हैं ना, ये r है और ये एंगल थीटा लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये वाली चीज कितनी हो जाएगी r cos theta, और ये वाली चीज कितनी हो जाएगी r sin theta. तो x जो है एक्चुअली r cos theta होगा, y जो है वो एक्चुअली क्या हो जाएगा r sin theta हो जाएगा, है ना। आप ये दो रिलेशंस देख सकते हैं। जैसे इसमें ध्यान रखिएगा कि जब हम इसमें r theta polar coordinates लेते हैं तो r और थीटा दोनों वेरिएबल होता है, जस्ट लाइक x और y दोनों वेरिएबल्स होते हैं, है ना, depending upon points in the Cartesian plane, कब कहां पे पॉइंट है उसके हिसाब से r और थीटा वेरी करेंगे, राइट। तो हम लोग बोले कि एक तो ये बात है और दूसरी बात है कि ये दोनों रिलेशंस एग्जिस्ट करेंगे। क्लियर है मेरे ख्याल से, है ना। अच्छा, r को बोलते हैं radius vector of the point P, ये आपको पता ही है कि ओरिजिन से पॉइंट P के डिस्टेंस को हम लोग रेडियस वेक्टर कह सकते हैं ना। डिफरेंशियल इक्वेशन में इसका बहुत पाला पड़ता है हमारे को, है ना। तो पोलर सिस्टम तो यही है, है ना, कुल मिला के। Distance formula every one of us knows very well, है ना, कि दो पॉइंट x1 y1 और x2 y2 के बीच का अगर दूरी निकालना चाहते हैं ना, ये दूरी कितनी है, तो ये दूरी कितनी हो जाएगी root under of x2 minus x1 का square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर। बहुत ज्यादा बड़ी बात नहीं है। सेक्शन फॉर्मूले पे आ जाते हैं। तो इंटरनल एक्सटर्नल दो तरह के डिवीजन होते हैं, आप सबको पता ही होगा, है ना। इंटरनल डिवीजन में अगर m is to n ratio में डिवाइड कर रहा है कोई पॉइंट C, X comma Y A B को ज्वाइन करने वाली लाइन को m is to n ratio में डिवाइड करता है। तो जो C पॉइंट है उसका x कोऑर्डिनेट, जिसको हम अगर x कहेंगे, ये सिमिलर ट्रायंगल से प्रूव हो जाता है, this is going to be m x two और plus n x one upon m plus n, है ना। This is going to be m x two plus n x one upon m plus n. This is the x coordinate of the point C, and y coordinate similarly is m y two plus n y one upon m plus n. अगर यही काम हम क्या कर रहे होते हैं एक्सटर्नल डिवीजन में, तो बीच में आप प्लस की जगह क्या यूज कर लें, माइनस। या फिर हम इसको ऐसे भी देखते हैं कि m की जगह m, n की जगह माइनस एन, या फिर हम ऐसे भी देख सकते हैं कि m की जगह माइनस एम और n की जगह n, और ये आपका internal division, sorry external division का फॉर्मूला देता है ना। कभी कभी हम लोग को रेशियो निकालना पड़ता है, जैसे बहुत बार होगा कि भाई इस सेगमेंट को ये पॉइंट किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है, तो हम फिर m is to n नहीं मानते हैं, हम क्या मानते हैं उसको फिर लैम्डा इज टू एन, है ना। फिर हम उसको क्या मानते हैं, लैम्डा इज टू एन, है ना। दो वेरिएबल का प्रयोग ना करें, है ना, हम लोग क्या कहेंगे इसको लैम्डा इज टू एन। तो अगर कभी ऐसा है कि दो पॉइंट दिए हुए हैं और एक पॉइंट उसको किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है ये फाइंड आउट करना है, तो generally we assume the ratio to be lambda is to one. अब लैम्डा अगर पॉजिटिव आता है तो वी विल सी कि वो इंटरनल uh, डिवीजन होगा, और अगर लैम्डा नेगेटिव आता है इन केस, तो नेगेटिव का यहाँ पे मतलब क्या होगा कि this is the external division, right. एक होता है हार्मोनिक कॉन्जुगेट। हार्मोनिक कॉन्जुगेट हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं बच्चों, जैसे दो फिक्स पॉइंट है ए और बी, है ना, there are two fix points A and B. अगर कोई दो पॉइंट्स जो कि इसी लाइन के ऊपर है, है ना, ऐसे दो पॉइंट, जैसे मान लो कि दो पॉइंट्स है पी और क्यू, एक पॉइंट पी है और एक पॉइंट है बच्चों क्यू, है ना, एक पॉइंट है बच्चों क्यू। तो अगर ये दोनों पॉइंट्स पी और क्यू, है ना, जो कि ए बी लाइन पर है, तो अगर दो पॉइंट्स पी और क्यू ए बी को सेम रेशियो में डिवाइड कर रहा है, एक तो इंटरनली डिवाइड कर रहा है, दूसरा एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है, कहने का मतलब कि जो एपी अपॉन पीबी है, है ना, एपी अपॉन पीबी मतलब पी जिस रेशियो में एबी को डिवाइड कर रहा है इंटरनली, क्यू उसी रेशियो में एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा हो। This is A Q upon Q B, Q उसी रेशियो में एबी को एक्सटर्नली डिवाइड कर रहा है, मतलब ए क्यू अपॉन क्या, बी क्यू या क्यू बी, है ना। तो हम लोग बोल सकते हैं ये जो पॉइंट्स पी एंड क्यू हैं, they are harmonic conjugates of A and B, है ना। P and Q are called as harmonic conjugates of each other with respect to the points A and B, है ना। पी और क्यू को क्या कहते हैं, harmonic conjugates of each other with respect to these two points. Vice versa भी ट्रू होता है कि कभी ऐसा हो कि पी और क्यू हार्मोनिक कॉन्जुगेट्स हो एक दूसरे को दूसरे के with respect to A and B, तो जस्ट इसका उल्टा भी ट्रू है, मतलब क्या कि ए और B are harmonic conjugates of each other with respect to the points P and Q. तो लिखिए P divides AB internally in the ratio m is to n and Q divides AB externally in the ratio m is to n, then P and Q are said to be harmonic conjugates of each other with respect to the AB. अब इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल रिलेशन निकल कर आता है कि AP AB and A Q they are in HP, है ना, they are in HP. तो रिलेशन भी समझ में आ रहा है कि हार्मोनिक वर्ड का इस्तेमाल कहां से आया होगा, है ना। तो हालांकि जो एपी है, एबी और AQ they are in HP. तो यहाँ पे देख सकते हो कि AP, AB, AQ are in HP, और अगर ये एचपी में है तो उसके रेसिप्रोकल्स एपी में होते हैं, और ये रिश्ता आपको पता है हार्मोनिक, अ, में हम लिख सकते हैं ना, two upon A B equal to one upon A P plus one upon A Q. तो कभी हार्मोनिक कॉन्जुगेट का जिक्र हो तो बहुत ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है, सिंपली आप समझिएगा कि जिस भी दो पॉइंट्स के रेस्पेक्ट में हार्मोनिक कॉन्जुगेट्स की बात हो रही है तो एक इंटरनल डिवीजन एक एक्सटर्नल डिवीजन से पॉइंट्स निकाल कर मजे कर सकते हैं आप, है ना। अच्छा, कुछ हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर रहे हैं ट्रायंगल में, जैसे एक तो होता है सेंट्रोइड। सेंट्रोइड कैसे आता है भाई? This is the point of concurrency, है ना, this is the point of concurrency of the medians, है ना, मीडियंस। जैसे कि अगर हम लोग देखें यहाँ पे ध्यान से तो हम लोग ने क्या कि point of concurrency of the medians मतलब ऑफ द ट्रायंगल, मतलब ए से एक मीडियन एडी बनाया, यानी कि ये दोनों बराबर है बच्चों, है ना, ये दोनों बराबर है। इस तरीके से हमने सी से मीडियन बनाए और इधर से भी मीडियन बनाए, है ना। तो point of concurrency of medians that is G is called as the centroid. G के कोऑर्डिनेट्स कैसे निकाल सकते हैं? अगर vertices coordinates x one y one x two y two x three y three हो तो बहुत सिंपल है, जी का कोऑर्डिनेट हम निकालते हैं x one plus x two plus x three by three, y one plus y two plus y three by three. मेरे ख्याल से मोस्ट ऑफ द जनता must be aware of this, right. और हमें ये भी पता है कि जो सेंट्रॉइड होता है वो इस मीडियन को टॉप से टू इस टू वन में काटेगा ना, टॉप से कितने काटेगा, टू इस टू वन में, है ना। हर एक मीडियन लाइन की बात कर सकते हैं ना कि वो वर्टेक्स से कितने में काटता है, टू इस टू वन वाले रेशियो में, देख सकते हो आप, है ना। इन सेंटर किसको कहते हैं भाई? इन सेंटर होता है भाई point of concurrency of the angle bisectors, है ना, एंगल बाइसेक्टर। जैसे हम यहाँ पे ए का एंगल बाइसेक्टर लिखते हैं भाई, एडी क्या है भाई, एंगल बाइसेक्टर है, है ना, एडी एंगल बाइसेक्टर। ऐसे ही बी भी एंगल बाइसेक्टर और सी एफ बी कैसा है बच्चों, एंगल बाइसेक्टर। इनकी पॉइंट ऑफ कंकरेंसी को हम लोग क्या कहते हैं, इनकी पॉइंट ऑफ कंकरेंसी को ऐसे इन सेंटर ही कहते हैं ना, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ कंकरेंसी को इन सेंटर कहते हैं। और आपको ये पता भी होगा रिलेशन मेरे ख्याल से एंगल बाइसेक्टर थ्योरम में कि A B upon A C is B D upon D C, है ना, A B upon A C is B D upon D C. कोई बोले कि सर इन सेंटर का फॉर्मूला क्या रहेगा, तो इन सेंटर का फॉर्मूला बच्चों शायद यहाँ लिखा होना चाहिए, नहीं लिखा हुआ है, ओके मैं लिख देता हूँ, है ना। इन सेंटर यानी कि अगर x one y one x two y two x three y three है तो इन सेंटर का फॉर्मूला हो जाएगा A x one plus B x two plus C x three. ये सब सेक्शन फॉर्मूला के नतीजे हैं, है ना, सेक्शन फॉर्मूला लगा के ये सब अचीव किए जाते हैं। A y one plus B y two plus C y three upon A plus B. This is how you can find the in center, coordinate of in center, है ना। A B C are the sides of the uh, triangles, मतलब sides of triangle, है ना। Angle bisector divides the opposite in the same ratio, पता ही है ना। In center divides the angle bisector in the ratio B plus C is to A. मतलब कभी अगर मन में आए कि sir A I upon I D क्या आएगा, है ना, A I upon I D, simple section formula है ना, ए आई अपॉन आई डी क्या आएगा सर जी, तो ये आता है बच्चों B plus C is to A, है ना, B plus C is to A. ऐसे ही बाकियों के बारे में भी लिखा हुआ है, ये सब निकल जाता है ना, कोई बड़ी बात नहीं है। Then come to coming to circumcentre. Circumcentre कैसे पॉइंट को बोलते हैं? This is the point of concurrency of the perpendicular bisector of the sides, perpendicular bisector of the side. जैसे अगर हम आ, बात करें बीसी, बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दें, है ना, जैसे यहाँ से, राइट। ऐसे ही अगर हम मान लो कि एसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दें यहाँ से, और ये मान रहा है कि ये <laughs> बाइसेक्ट कर रहा है ना, तो अगर हम लोग बोले कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स वगैरह बना दे, है ना, तो इनकी जो पॉइंट ऑफ कंकरेंसी है वो क्या कहलाएगी गाइस, सरकम सेंटर। तो it is the point of intersection की जगह कंकरेंसी वर्ड ज्यादा बढ़िया रहता है, of perpendicular bisector of the sides of a triangle. If O is the circumcentre, मतलब अगर ओ अगर सरकम सेंटर है तो सरकम सेंटर की बड़ी एक खास बात है कि वो हर एक वर्टेक्स से क्या होगा, इक्विडिस्टेंट, ये प्रूव कर दिया जा सकता है ना। तो that is O A equal to O B equal to O C. और कभी मैथमेटिकली यूज करना पड़े तो आप इसको स्क्वायर करके, क्योंकि जनरली ओ ए में हम डिस्टेंस फॉर्मूला लगाते हैं जहां पे स्क्वायर रूट होता है ना, तो इसलिए O A equal to O B equal to O C is the basic thing, right. लेकिन हम जनरली उसको स्क्वायर करके क्यों यूज करते हैं, क्योंकि स्क्वायर रूट गायब करना होता है, तो इसलिए हम उसको स्क्वायर करके यूज करते हैं, right. Also it is the centre of the circle passing through the vertex, मतलब जैसे आपको पता होगा सरकम सर्कल है ना, circum circle of the triangle, तो एक ऐसा सर्कल जो ए बी सी तीनों से पास करता है, तो उसी का सेंटर जो है वो सरकम सेंटर कहलाता है ना, वही बात यहाँ पे कह रहा है, तभी ओ ए ओ बी ओ सी क्या है, सेम है। Coordinates of the circumcentre का लिखने हैं तो this is the way in which you can write. और अगर लग रहा है कि नहीं सर एंगल ए बी सी निकालना बहुत uh, दिक्कत का काम है, तो हम इसमें क्या करते हैं, एक काम करते हैं बहुत सिंपल सा, कि हम राइट बाइसेक्टर से लिखते हैं। जैसे मान लो कभी आपको कोऑर्डिनेट्स पता हो तो क्या करोगे आप, कोऑर्डिनेट्स पता वर्टेक्स के, तो आप ऑफकोर्स इस मिड पॉइंट को निकाल सकते हैं, है ना, ई वाले पॉइंट को मिड पॉइंट निकाल लोगे मिड पॉइंट थ्योरम से। ये लाइन का स्लोप पता है तो परपेंडिकुलर लाइन का भी स्लोप पता हो जाएगा, तो you can write down easily the perpendicular bisector of the side. जैसे इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लिख दिया वैसे इसका लिख लीजिए, इन दोनों को सॉल्व कर, इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए, और इन दोनों को सॉल्व करने से जो मिलेगा that will be definitely a circumcentre of the triangle. I hope it is very much clear, है ना, सेम ही चीज आगे लगता है, हाँ भाई सेम ही चीज आगे, ठीक है मेरे ख्याल से, है ना। तो this is the circumcentre. Next coming to orthocentre. What is orthocentre? Orthocentre होता है point of concurrency of the altitudes. मतलब ऑल्टीट्यूड मतलब ए से जैसे परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया, बी सी पे ए ई है ना, सी से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया, ऐसे ही बी से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया। तो ऑफ कोर्स हम लोग बोले कि जो डी ई एफ है फुट ऑफ द परपेंडिकुलर्स होंगे, राइट। और हम लोग बोले कि इनका जो पॉइंट ऑफ कंकरेंसी है उसको क्या कहते हैं, ऑर्थोसेंटर। तो it is the point of concurrency is again a better word, बाकी इंटरसेक्शन भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
Of perpendiculars drawn from the vertices on opposite sides, है ना, altitudes of a triangle can be obtained by solving equation of any two altitude. फिर से अगर हमें ऑर्थो सेंटर निकालना होता है तो what we generally do is कि हम कोई भी दो ऑल्टीट्यूड सॉल्व करते हैं। क्या ऑल्टीट्यूड लिखना आसान होता है? बिल्कुल। और इस पर सवाल देखो कि आप बहुत पूछे जाते हैं ना, ऑर्थो सेंटर में बेसिकली सवाल पूछे जाते हैं। सिंपल है कि अगर आपको ये तीनों पॉइंट्स पता है ऑर्थो सेंटर के लिए हमें क्या करना है कि इन दोनों से मिड पॉइंट नहीं निकालना है, इन दोनों को ज्वाइन करने वाली लाइन का स्लोप पता चल गया है ना, स्लोप पता चल गया तो इस परपेंडिकुलर का स्लोप पता चल गया, ये पॉइंट आपको पता है, है ना, तो आप इस लाइन को आराम से लिख सकते हैं। तो ऑल्टीट्यूड लिखना इज वेरी इजी, लेकिन फिर भी कोई किसी को लगता है कि सर इस फॉर्मूले के बारे में, तो ये फॉर्मूला भी आप यूज कर सकते हैं, X one tan A plus X two tan B plus X three tan C upon tan A plus tan B plus tan C, या फिर tan A tan B tan C. इस फॉर्मूले का भी उपयोग करके ऑर्थो सेंटर को निकाला जाता है। ये फॉर्मूला कैसे आता है? फिर से सेक्शन फॉर्मूले के यूज से आता है ना। अच्छा, आ, एक चीज और पता होगा कि इक्विलेटरल ट्रायंगल में तो खैर सारे पॉइंट सेम ही होते हैं, है ना, चाहे आप किसकी बात कर लें, ऑर्थो सेंटर की बात कर लें इक्विलेटरल ट्रायंगल में, या सरकम सेंटर इन सेंटर की बात कर लें, या फिर सेंट्रोइड की बात कर लें, सारे पॉइंट सेम होते हैं। इक्विलेटरल है तो सब एक ही पॉइंट्स आएंगे ना। तो उसमें कभी कभी स्मार्टनेस दिखाते हैं क्वेश्चन बनाने वाले, स्मार्टनेस कैसे दिखा देंगे, सरकम सेंटर का कोऑर्डिनेट दे देंगे। अब हम सरकम सेंटर के कोऑर्डिनेट के हिसाब से सोच रहे हैं, लेकिन भाई वो जो सरकम सेंटर का कोऑर्डिनेट है वही सेंट्रोइड का भी है, वही आपके ऑर्थो सेंटर का भी है, तो कहीं कोई उपयोग हो रहा हो तो आप उसको यूज कर सकते हैं। आइसोसेलेस ट्रायंगल यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, सिंपल, अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल है ना, आइसोसेलेस ट्रायंगल है, तो इस चीज का भी हमें फैक्ट का दिमाग रख, आ, ये बात भी हमें दिमाग में रखनी चाहिए कि अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल है, जैसे मान लीजिए कि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ए है ना, बी और सी, और ये दोनों बराबर है ना, ये दोनों बराबर है, A B equal to A C है, तो इससे जो आप परपेंडिकुलर ड्रॉप कीजिएगा है ना, इससे जो आप परपेंडिकुलर ड्रॉप कीजिएगा, ये इसको बाइसेक्ट भी कर देगा है ना, ये मीडियन भी होगा, ये ऑल्टीट्यूड भी होगा। तो इसी पे ही आप देखिएगा कि ऑर्थो सेंटर भी होगा, इसी पे आप देखिएगा सेंट्रोइड भी होगा, इसी पे आप देखिएगा ऑर्थो सेंटर भी होगा, है ना, इसी पे आप देखिएगा कि इन सेंटर, सारे पॉइंट्स इसी लाइन पे आ जाते हैं, राइट। और हम नॉर्मल इक्विलेटरल की बात नहीं कर रहे, नॉर्मली अगर हम बात करें तो ये तीनों uh, जो पॉइंट्स हैं ये कॉलिनियर होते हैं ना, ऑर्थो सेंटर है ना, सेंट्रोइड और सरकम सेंटर, ये तीनों कॉलिनियर होते हैं। कोई बोले सर इक्विलेटरल ट्रायंगल में, इक्विलेटरल ट्रायंगल में तो सेम होते हैं ना, तो वहां तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं है ना, वहां पे इस तरह की बात होगी नहीं। हाँ, हम लोगों ने अदर देन दैट हम लोग बोल सकते हैं ऑर्थो सेंटर, सेंट्रोइड और सरकम सेंटर, ये कॉलिनियर होते हैं किसी भी ट्रायंगल में। तो इस चीज का भी कभी कभी बहुत उपयोग आता है ना। और ये two is to one ratio में डिवाइड करता है सेंट्रोइड। सेंट्रोइड क्या करता है, इसको two is to one ratio में डिवाइड करता है ना। इसको हम ऐसे याद रखते हैं कि जैसे ऑर्थो सेंटर को ओ से डिनोट करते हैं, सेंट्रोइड को जी से और इसको सी से, तो ओ जी सी टाइप का दिखता है ना, तो हम इसको ऐसे याद रखते हैं ओ एन जी सी, है ना। बीच में एक हम सोच लेते हैं मन में, है ना, कि एक पॉइंट है कौन, एन है, है ना, एन। तो ओ एन जी सी याद रखने में आसानी होता है। इससे एक और फायदा हो जाता है कि हमें पता चल जाता है कि जी जो है वो ओ से दूर है, तो ये रेशियो तो मोटा मोटा याद रहता है कि टू इज टू वन में, लेकिन कहीं जी ऑर्थो सेंटर की साइड है या सरकम सेंटर की साइड है, ये यहाँ से क्लियर रहेगा। कैसे कि ओ एन जी सी अगर आप याद रखिएगा तो बीच में एक एन आ गया है और जी और सी के बीच में कुछ नहीं है, तो आपको पता चल जाएगा कि जी और सी ज्यादा क्लोज है, मतलब टू इधर होगा और वन इधर होगा। तो इस तरीके से आप इस प्रॉपर्टी को भी दिमाग में रख सकते हैं ना। Area of the triangle, we all understand this, है ना। uh, इससे भी लिख सकते हैं, लेकिन हम जनरली इसका उपयोग करते हैं। Half x one y one one, x two y two one and x three y three one, है ना। एरिया ऑफ ट्रायंगल अगर लिखना है, है ना, एरिया ऑफ ट्रायंगल। जैसे अगर हम ये वर्टाइसेस बोल रहे हैं x one y one, x two y two, x three y three, तो अगर इस ट्रायंगल का एरिया निकालना हो दोस्त तो आप कैसे निकाल सकते हो, half x one y one one, x two y two one and x three y three one. और इसका मॉडुलस क्यों लगाया गया है, ऑब्वियस रीजंस के एरिया है तो पॉजिटिव रहना पड़ेगा ना। और आप मॉडुलस नहीं भी लगा सकते हैं अगर ये पॉइंट्स अगर एक्चुअल प्लॉटेड है तो। और एक्चुअल प्लॉटेड के साथ साथ अगर आपने एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन भरा है ना, जैसे अगर ये शायद डायरेक्शन होगा एंटी क्लॉकवाइज, है ना, तो अगर मान लीजिए कि आपने जब प्लॉट किया है ना, Argand plane, sorry Cartesian plane में जब इसको प्लॉट किया x one y one, x two y two, x three y three, और यही ऑर्डर था एक्चुअली, और ये एंटी क्लॉकवाइज सेंस है, तो x one y one one, x two y two one, x three y three one रखिएगा ना, तो इसमें कहीं कोई मॉड की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। तो मैं बेसिकली ये कहना चाह रहा हूं कि इनकेस कभी ऐसा हो रहा हो कि आपको पॉइंट्स पता है कौन से पॉइंट कहाँ हैं कार्टेशियन प्लेन में, तो आप एंटी क्लॉकवाइज में भर दीजिए, मेरे ख्याल से वो हमेशा कैसा देगा, पॉजिटिव वैल्यू देगा, ठीक है। अगर एबीसी की कॉलिनिटी की बात करें ना, ये तीनों पॉइंट्स के कॉलिनिटी की बात करें तो of course area should be zero, तो इसलिए ये वाली चीज जो डिटर्मिनेंट वैल्यू है ये क्या आ जानी चाहिए, जीरो आ जानी चाहिए। This is what is area of triangle. फिर एक बेसिक कॉन्सेप्ट होता है लोकस लिखने का, मेरे ख्याल से सभी बच्चों को ये पता होगा कि हमें जिस भी पॉइंट का लोकस लिखना होता है सबसे पहले हम उसको वेरिएबल पॉइंट को एच कॉमा के मान लेते हैं। कोई बोले एच के सर क्वेश्चन में यूज्ड है तो यू कॉमा वी मान लो, एल कॉमा एम मान लो, कोई और दूसरा पॉइंट मान लीजिए, एक्स वन वाई वन मान लीजिए, है ना, जो भी आपको लगे। तो हम लोग कि सबसे पहला स्टेप तो ये होता है कि जो भी वेरिएबल पॉइंट है उसको एक्स कॉमा वाई मान लो। अब वो सॉरी एच कॉमा के मान लो, कोई बोले एक्स कॉमा वाई मान लेंगे तो क्या बिगड़ जाएगा, बिगड़ तो कुछ नहीं जाएगा, लेकिन बस ये होता है कि जैसे जनरली एलिमेंट्री नेचर का सवाल है तब तो बहुत इजीली हो जाता है, लेकिन हाँ थोड़ा सा भी ढंग के लेवल का सवाल है तो हो सकता है कुछ उसमें और भी लोकस प्रेजेंट हो पहले से, तो एक्स कॉमा वाई कोई कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है बच्चों के लिए, तो इसलिए हम जनरली उसको एच कॉमा के मान लेते हैं। एच कॉमा के मानने के बाद हमारी कोशिश यही होती है कि जो भी कंडीशंस दिए हुए क्वेश्चन में उसको अप्लाई करके एच के में रिलेशंस बनाइए, है ना। हम लोग जो भी कंडीशन दिए हुए हैं उसको अप्लाई करके एच के में कंडीशन बनाइए और कोई भी उसमें अननोन नहीं होना चाहिए, है ना, एच के रहेगा, कोई और अननोन नहीं होना चाहिए। और अगर ऐसा करने में आप कामयाब हो जाएंगे तो आपको लोकस मिल जाएगा, राइट। और एच की जगह एक्स, के की जगह वाई रखिएगा तो वो लोकस का फॉर्म में बदल जाएगा, है ना। तो यही चीज इसमें अंग्रेजी में लिखी हुई है, तो इस तरीके से हम लोग बना सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो सवाल मेरे ख्याल से आ गया, तो लेट्स ट्राई दिस क्वेश्चन.
आपको खुद से अटेम्प्ट करना हो तो आप रुक कर दो तीन मिनट ले लीजिएगा और सॉल्व कर सकते हैं, है ना। और बाकी साथ साथ भी करना हो तो साथ साथ भी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं सवाल क्या है। सवाल कह रहा है कि एक लाइन सेगमेंट है ए बी और जिसका लेंथ है लैम्डा, ए बी का खुद का लेंथ लैम्डा है और इस तरीके से मूव कर रहा है कि A and B remains on the periphery of a circle of radius lambda, right. तो आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह का सीन है कि there is something A B like this, और बच्चों इस ए बी का लेंथ लैम्डा दिया हुआ है and this is on the periphery of a circle of radius again lambda, है ना, उसका भी रेडियस क्या है, लैम्डा। तो मैं मान लेता हूँ सिंपलेस्ट फॉर्म वाला ही सर्कल अपना ओरिजिन सेंटर लेके, है ना, और ये लैम्डा और ये भी lambda. Locus of a point that divides the line segment AB in the ratio two is to three. तो AB को शायद two is to three ratio में डिवाइड कर रहे हैं और इस पॉइंट का लोकस निकालना है ना, इस पॉइंट का लोकस निकालना है। वो नहीं, लोकस तो बोल रहा है कि सर्कल ऑफ रेडियस है ना, उस लोकस का हमें रेडियस बतलाना है, मतलब वो सर्कल आएगा और उसका रेडियस बतलाना है, राइट। तो ये कुल मिला के सीन है। तो इस सीन को करने के अपने अलग अलग तरीके हो सकते हैं ना। जैसे एक तो हमें ये समझ में आ रहा है कि सर ये x square plus y square equal to lambda square है, तो पैरामीट्रिक आपको आइडिया होता है। जनरली हम इसको क्या कर सकते हैं कि लैम्डा कॉस थीटा या फिर लैम्डा साइन थीटा मान सकते हैं। तो एक तरीका तो हम लोग ऐसे भी सोच सकते हैं कि भाई लैम्डा कॉस थीटा ले लिया और लैम्डा साइन थीटा ले लिया, है ना, और ये पॉइंट को हम लोग थीटा की जगह अल्फा के लिए ले लेते हैं, लैम्डा कॉस अल्फा और लैम्डा साइन अल्फा, ऐसे अज्यूम कर सकते हैं। और ए बी के बीच का डिस्टेंस लैम्डा है ना, तो हम लोग सीधा अगर इसका डिस्टेंस लिखेंगे तो lambda cos theta minus cos alpha का whole square, lambda cos theta minus cos alpha का होल स्क्वायर, तो ये बाहर आ जाएगा और फिर लैम्डा फिर से बाहर आएगा मुझे लग रहा है, और फिर से क्या बन जाएगा sine theta minus sine alpha का होल स्क्वायर। और इसका जो स्क्वायर रूट है गाइस, है ना, इसका स्क्वायर रूट है वो लैम्डा के बराबर है क्योंकि लेंथ लैम्डा है पूरा, है ना। तो हम लोग बोले this is equal to lambda square, तो this lambda square is gone. अब यहाँ से कॉस स्क्वायर थीटा, एक साइन स्क्वायर थीटा आएगा, that will become one, cos square alpha आएगा, साइन स्क्वायर अल्फा अगेन वन, तो वन प्लस वन टू हो जाएगा, minus two cos theta cos alpha. आप ओपन करके देखना, बिल्कुल बिल्कुल यही दिखेगा। तो cos square sine square one, cos square alpha sine square alpha one, one one two, और minus two cos theta cos alpha minus two sine theta sine alpha, तो माइनस टू मेरे ख्याल से कॉस तो cos theta cos alpha sine theta sine alpha, तो cos theta minus alpha and that is equal to one, ऐसा कुछ आ रहा है। यानी यहां से कॉस थीटा माइनस अल्फा का इज हाफ आ रहा है। तो एक तो कंडीशन यहाँ पे बन गई अपनी, है ना, एक तो कंडीशन यहाँ बन गई। अब इसका टू इज टू थ्री वाले का हमें बतलाना है कि जो लोकस है वो क्या आएगा। तो सेक्शन फॉर्मूला लगा देते हैं बेसिकली। तो two into lambda cos alpha h, h equal to क्या हो जाएगा, two into lambda cos alpha plus three into lambda, यहाँ यहाँ देखना, three into lambda cos theta upon five, है ना, ऐसा बनेगा। और ऐसे ही के भी बनेगा सेम टू सेम, है ना, कॉस थीटा कॉस अल्फा की जगह साइन थीटा साइन अल्फा आ जाएगा। तो मुझे लग रहा है टू लैम्डा साइन थीटा और two lambda sine alpha upon five, है ना। तो मुझे लग रहा है कि फाइव एच और फाइव के आ रहा है यहाँ से, और दोनों को स्क्वायर कर लीजिए तो twenty five h square plus twenty five k square and that is equal to, है ना, यहाँ देखिए टू लैम्डा कॉमन आ जाएगा तो लैम्डा स्क्वायर बाहर, लैम्डा स्क्वायर बाहर आने को बच्चों टू कॉस अल्फा और टू कुछ गड़बड़ है यहाँ थ्री आएगा, सॉरी, हाँ, तो फोर कॉस स्क्वायर, आप समझ रहे हैं कि हमने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया तो फाइव एच फाइव एच का होल स्क्वायर पच्चीस एच स्क्वायर, फाइव के का होल स्क्वायर पच्चीस के स्क्वायर, ये ऐड कर रहे हैं तो यहाँ से लैम्डा कॉमन आ गया, तो एक टू कॉस अल्फा मैं लिख ही देता हूँ प्लस थ्री कॉस थीटा का होल स्क्वायर बन गया, और फिर एक बन गया फिर से two sine alpha plus three cos theta का whole square, sorry sine theta का होल स्क्वायर, है ना, इस तरीके से बन गया। यानी हम लोग यहां बोल सकते हैं क्या कि x square plus y square पच्चीस से डिवाइड ही कर लो इधर, है ना, तो लैम्डा स्क्वायर बाई पच्चीस, यही लोकस आ रहा है ना, यही लोकस आ रहा है। और इधर देखना four cos square alpha plus four sine square alpha, मतलब four nine cos square theta plus nine sine square theta, नौ नौ और चार बन गया तेरह, तेरह, है ना। फिर देखना तीन दूनी छह दूनी बारह, बारह बारह क्या भाई कॉस थीटा कॉस अल्फा, और इधर से बारह साइन थीटा साइन अल्फा, है ना, तीन दूनी छह दूनी बारह, है ना, बारह, तो यानी कि बारह cos theta cos alpha plus sine theta sine alpha, यानी कि बारह कॉस थीटा माइनस अल्फा। अब बच्चों आपको क्लियर है कि cos theta minus alpha half है, तो इसको हाफ रखिएगा, तो यहाँ मुझे लग रहा है लैम्डा स्क्वायर पच्चीस और तेरह छह कितना हो जाएगा उन्नीस। ये सर्कल की इक्वेशन आ गई जिसका मुझे लग रहा है root nineteen lambda by five, ये शायद रेडियस निकल के आना चाहिए, है ना, radius should be this much, root nineteen lambda upon five. मेरे ख्याल से क्लियर है ये बात, है ना, क्लियर है बात। आ, वैसे मुझे लग रहा है इसको हम और भी तरीके से क्रैक कर सकते हैं, आ, अपने हिसाब से आप जैसे भी ले सकते हैं, है ना, क्रैक करने के तरीके हो सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग अगर इसको सोचें, मुझे लग रहा है थोड़ा सा ये दिख रहा है लैम्डा लैम्डा और ये पूरा लैम्डा बच्चों, है ना, पूरा लैम्डा, तो ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल है मतलब ये वाला एंगल जो होगा ना, ये ये है साठ डिग्री, ये साठ डिग्री है ना। अब इसको जब इससे ज्वाइन कीजिएगा ये पूरा लेंथ लैम्डा है, है ना, ये पूरा लेंथ लैम्डा है, तो ये जो हो जाएगा ये लेंथ होगा two lambda by five, total length lambda है और ये टू टू थ्री है तो टू लैम्डा बाई फाइव, इसको कोई बोले तो थ्री लैम्डा बाई फाइव, है ना, ऐसे बढ़ जाएगा। ये सिक्सटी है, ये लैम्डा है, ये टू लैम्डा बाई फाइव है, है ना, और ये पॉइंट है पी जो भी है तुम्हारा, है ना, तो इसको मैं ओ मान लेता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या कह रहा हूँ कि एक मेथड और इसमें हम ट्राई करते हैं, है ना, कोसाइन रूल लगा रहे हैं, कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी पता ही होगा आपको शायद, है ना, cosine rule equal to, equal to, है ना, दिस का स्क्वायर प्लस दिस का square, lambda square plus four lambda square upon पच्चीस माइनस ओपी स्क्वायर, है ना, ओपी मेथड आने वाला है, है ना, upon two A B, two A B में two into lambda into two lambda by five ऐसा बनेगा, है ना। और cos sixty we all understand is half, तो ये टू कट जाएगा, इसको इधर भेजेंगे तो इन दोनों का सम हो जाएगा twenty nine lambda square by पच्चीस minus OP square and that is equal to, है ना, two lambda square upon five इधर जाएगा। तो मुझे लग रहा है कि यहां से ओपी स्क्वायर जो है, है ना, OP square twenty nine lambda square by five twenty five और इसको फाइव से मल्टीप्लाई टेन तो nineteen lambda square by twenty five ऐसा आ रहा है। यानी ओपी की लेंथ जो है ये वाली लेंथ है ना, this is root nineteen lambda upon five. बच्चों आपको क्लियर हो गया कि ओरिजिन से इसका डिस्टेंस फिक्स आ रहा है, ये मूविंग पॉइंट था, तो अगर ओरिजिन से इसका डिस्टेंस फिक्स है तो ये पॉइंट एक सर्कल पे ही मूव कर रहा होगा जिसका रेडियस इसके बराबर होगा क्योंकि लैम्डा फिक्स है, यानी कि हमारा फिर से आंसर क्या आ गया root nineteen lambda by five. तो यहाँ पे हम बहुत सिंपल तरीके से भी इसको कोसाइन रूल के इस्तेमाल से निकाल सकते हैं। कैसा लगा मेथड टाइम स्टैम्प के साथ जरूर लिखकर बतलाइएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप देख सकते हो लोकस पे डायरेक्ट सवाल है, ऐसा नहीं है, हाँ सेक्शन फॉर्मूला या कुछ कुछ चीजें इन्वॉल्व है अदर देन दैट, बट है डायरेक्ट सवाल। अगला सवाल भी कुछ ऐसा ही है, लोकस का ही है लग रहा है, है ना। Let A be the point one comma two, एक पॉइंट है ए वन कॉमा टू दिया हुआ है बच्चों, and B is one more point on this curve, है ना। इस कर्व के ऊपर एक पॉइंट आप ले सकते हैं, आपको मुझे लगता है पता ही होगा, four cos theta four sine theta, circle के ऊपर का point. If the centre of the locus of the point P, तो locus of the point P जो होगा उसका जो सेंटर है, एक मिनट क्या बोल दिए, if the centre of the locus of the point P, अच्छा पॉइंट P के बारे में बोला, which divides the line segment AB in the ratio three to two, तो पॉइंट P क्या कर रहा है, इसको थ्री टू टू रेशियो में डिवाइड कर रहा है और इसका ही लोकस के बारे में हमसे बात की जा रही है। तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे सिंपल है, twelve cos theta plus two upon five है ये पॉइंट, Twelve cos theta plus two upon five, ठीक है ना, और ट्वेल्व साइन थीटा और प्लस फोर अपॉन फाइव, ये पॉइंट का लोकस निकालना है बॉस, है ना। और पी को हम एच के मान लेते हैं, पी को एच के मान लेते हैं। तो अगर मैं, अच्छा उसके आगे क्या बोला, इज द पॉइंट अल्फा हुए, अच्छा ठीक है, तो हम लोग कि इसको एच के मान लेते हैं, तो हम लोग कि h is equal to this, तो ठीक है, तो हम लोग कि h, uh, is equal to twelve cos theta by five plus two by five और k equal to twelve sine theta by five, हमें थीटा हटाना पड़ेगा ना लोकस निकालने के लिए, प्लस फोर बाई फाइव। तो मैं क्या कह रहा हूँ कि टू बाई फाइव को इधर और फोर बाई फाइव को इधर लाके स्क्वायर करके ऐड कर दो, मतलब this is h minus four by, sorry h minus two by five का whole square plus k minus four by five का whole square and that is equal to, मुझे लग रहा है कि इन दोनों के स्क्वायर्स का सम, तो एक सौ चौवालीस बटा नौ, सॉरी एक सौ चौवालीस बटा पच्चीस, cos square theta plus sine square theta is one, तो ये उसका लोकस आ गया। तो उसका सेंटर बोल रहा है अल्फा बीटा, तो अल्फा बीटा क्या हो गया two by five comma four by five. तो ए सी निकालना है ना, ए सी, ए ये है और सी ये है, सी ए है सॉरी, तो ए सी हो जाएगा मेरे ख्याल से root under one minus two by five का स्क्वायर थ्री बाई फाइव, तो नौ बटा पच्चीस, दस में से चार गया छः, एक मिनट, दस में से चार गया छः, छत्तीस बटा पच्चीस, यानी कि ये हो जाएगा फाइव बाहर और पैंतालीस, पैंतालीस को आप लिख सकते हैं नौ पच्चीस पैंतालीस, तो three root five by five, तो कुछ ऐसा है ना, three root five by five, यानी कि बॉम्बे ऑप्शन होगा। I hope it is clear, कुछ गलती होगा तो आप बता दीजिएगा, और तो क्या कर सकते हैं ना, जो मुझे अभी समझ में आ रहा है उसके हिसाब से तो मैं करता जा रहा हूँ, right. Let R be the rectangle given by the lines this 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 this, चार लाइंस हैं और इससे एक रेक्टेंगल बन रहा है भैया। One of the line is definitely x equal to zero, this line, one line is y equal to zero, बाकी x इक्वल टू टू और y इक्वल टू फाइव है, है ना। तो चलिए बना ही लेते हैं ना, एक है x इक्वल टू टू और एक है बच्चों y equal to five. This is x equal to two and this is y equal to five वाली लाइन। फिर बोल रहे हैं कि alpha A is alpha comma zero और अल्फा जीरो से टू के बीच में है ना, ये टू कॉमा जीरो है, ये जीरो जीरो है, तो अल्फा जो है यानी ए जो है इसके बीच में कहीं होगा। मान लीजिए यहाँ पे है ए और ऐसे ही बी जीरो बीटा है और ये भी इसके बीच में है, तो मुझे लग रहा है कि इधर कहीं ले सकते हैं आप, ऐसा ले लिया मैंने। Be such that the line segment A B है ना, ये जो लाइन सेगमेंट ए बी है इसके बारे में बोला है कि this divides the area of the rectangle R. What is the area of this rectangle? This is two units, this is five units, तो this is going to be ten square units is the area of the rectangle, है ना। This divides the area in the ratio four is to one. वैसे तो कायदे से दिख रहा है कि फोर इज टू वन बोला है तो इधर से तो नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये थोड़ा छोटा ही दिख रहा है ना, क्योंकि ये नीचे ही रहेगा कहीं ना कहीं, क्या बोलते हो, है ना, क्योंकि एक्स एक्सिस पे रहेगा तो ज्यादा ज्यादा इससे मैच करेगा, तो आधा तक जा सकता है ना, तो ये छोटा ही होगा। तो अच्छा, तो हम लोग बोले कि ये जो लाइन है ये पूरे को फोर इज टू वन में डिवाइड कर रहे हैं। आ, तो अगर दस को तुम फोर इज टू वन में डिवाइड करोगे तो एक पार्ट का एरिया एट हो जाएगा, एक पार्ट का एरिया टू हो जाएगा। तो बड़ा वाला ये है तो इधर एट हो जाएगा, इधर एरिया क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, है ना, बहुत ऑब्वियस है। तो अब क्या बोल रहा है, अब क्या बोल रहा है ये, then the mid point of A B. तो हम लोग mid point of the A B मतलब इसका लोकस पूछ रहा है भाई। तो mid point of the A B अगर मैं एच के बोलूं तो एच इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, alpha by two and K is beta by two. अच्छा, एरिया वाला एक फॉर्मूला लगाना चाहिए कि इसका एरिया टू है तो simple half alpha beta is two, यानी alpha beta is four. H K का लोकस निकालना है ना, यहां से अल्फा आएगा टू एच और बीटा आएगा टू के, तो एच के इज वन, तो X Y equal to one, ये आ रहा है हमारा लोकस। तो वेरी वेरी बेसिक क्वेश्चन, और ये अगर आ रहा है तो ऑफकोर्स हम लोग बोले the answer should be hyperbola, है ना, हाइपरबोला। वैसे तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है बट वैसा मेंशन नहीं है, बट ठीक है हाइपरबोला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, सवाल नेक्स्ट लेते हैं। आ, तो देख लीजिए बिल्कुल स्ट्रेट अवे लोकस पे सवाल है ये, है ना। अब बोला कि let alpha beta be the centroid of the triangle. देख सकते हो कि तीनों लाइंस दी हुई हैं और सेंट्रॉइड की सीधी बात कर रहा है, तो डायरेक्ट सेंट्रॉइड का सवाल है ना, डायरेक्ट सेंट्रॉइड का सवाल है, इसलिए आप किसी भी पोर्शन को इजी मत मान के चलिए, है ना। तो देख ली, मतलब इजी मतलब ऐसा नहीं कि भाई इससे सवाल नहीं पूछ सकता, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन पूछा गया है। तो मेरे ख्याल से ओवरऑल ये कैलकुलेटिव सवाल ही होना चाहिए, है ना, क्योंकि अगर हमने बोला कि भाई ये सेंट्रॉइड निकालने की कहानी है, जंग है, है ना, तो हमें दो दो करके सॉल्व करना पड़ेगा। जैसे इन दोनों को सॉल्व करते हैं, fifteen x minus y equal to eighty two, इसके साथ सॉल्व करेंगे तो उसको पांच से मल्टीप्लाई कर दो, तो सेवेंटी फाइव एक्स, पहले वाली इक्वेशन को है ना, seventy five x minus five y, पांच दूनी दस के जीरो हासिल एक, आठ पच्चीस चालीस इकतालीस, चार सौ दस, और ये हो गया six x minus five y equal to minus four. अब इसको सब्ट्रैक्ट कर दो तो पंद्रह में छह क्या नौ, सिक्स एक्स, तो ये खत्म, और ये हो जाएगा फोर वन फोर, है ना, four one four, four one four. तो इसको जब डिवाइड करोगे नौ छक चौवन के चार हासिल पांच, छह छक छत्तीस, पांच इकतालीस, हाँ मेरे ख्याल सिक्स टाइम्स जा रहा है, है ना, तो x की वैल्यू सिक्स आ रही है। तो इन दोनों को अगर सॉल्व कर रहे हैं तो x सिक्स आ रहा है, y निकाल लेते हैं तो छत्तीस छह चालीस और पांच से डिवाइड करेंगे आठ, तो सिक्स कॉमा एट, एक बार उधर भी दे लो, पंद्रह में छक नब्बे, नब्बे में से आठ गया बेरासी, ठीक है। तो एक पॉइंट तो इसका हो जाएगा सिक्स कॉमा एट। वैसे तो किसी को भी ये ए बी सी ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। इन दोनों को सॉल्व करते हैं। आ, इन दोनों को सॉल्व करने के लिए पहले वाले इक्वेशन को हम आ, चार से मल्टीप्लाई करते हैं, तो चौबीस एक्स माइनस, देख रहे हो बेसिक एकदम इक्वेशन सॉल्व करा रहा है ना, minus twenty y equal to minus sixteen. ऐसा बात नहीं कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, इतना भी नहीं है। तो पांच से मल्टीप्लाई करोगे तो forty five x plus twenty y और इधर शायद एट्टी फाइव आएगा, है ना। इन दोनों को जोड़ो नाइन सिक्स और ये कैंसिल आउट हो जाएगा एंड दिस साइड इज जोड़ना ही है ना, हाँ छः पाँच एक, नहीं नहीं माइनस सॉरी नौ, ओके। तो x की वैल्यू वन आ रही है, x की वैल्यू वन आ रही है। अगर x वन आ रहा है गाइस, है ना, x वन आ रहा है, इन दोनों को सॉल्व किया हमने ना, छः चार दस दो, तो वन कॉमा टू आ रहा है एक तो वन कॉमा टू, नौ का नौ और आठ दिन, ठीक। एक और पॉइंट निकालना पड़ेगा, वो इन दोनों की सॉल्विंग से निकलेगा। तो इसको फिर से चार से मल्टीप्लाई कर दो, तो sixty x minus four y equal to चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, आठ चौके बत्तीस, है ना। और उधर है nine x plus four y equal to seventeen, इनको भी ऐड करना पड़ेगा आपको। And this is going to be sixty nine x equal to पांच दो एक तीन एक चार, तीन सौ पैंतालीस, और इसको फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए, नौ पच्चीस पैंतालीस के पांच हासिल चार, हाँ ठीक है, ये फाइव टाइम्स गया। तो x की वैल्यू फाइव आ रही है, है ना, x फाइव आ रहा है तो पचहत्तर, बिरासी में से पांच गया सात, है ना, तो y की value minus seven, minus seven शायद, तो एक पॉइंट आ जाएगा five comma minus seven guys. एक बार इसको भी चेक कर लो, पैंतालीस पैंतालीस और सात चौके अट्ठाईस, तो मेरे ख्याल से ठीक है, हाँ ठीक है। अब सेंट्रॉइड बोल रहा है कि अल्फा बीटा, तो हम लोग यहाँ से सेंट्रॉइड <laughs> निकाल सकते हैं, बहुत इजी है, तीनों का सम यानी कि सिक्स एक सेवन, सेवन और five, twelve upon three is four शायद, है ना। और beta, beta is going to be eight two ten, ten में से सात गया तीन, तीन अपॉन तीन कितना आएगा एक, तो अल्फा फोर बीटा वन, तो यानी कि four plus two six and eight minus one seven, तो तेरह आना चाहिए और सात छक बयालीस, यानी कि x square minus thirteen x plus forty two. तो बिल्कुल कमाल का सवाल है एकदम, मेरे ख्याल से, है ना, चौकस सॉल्व हो गया है, बढ़िया। अच्छा देखिए, मैंने बताया था ना ऑर्थो सेंटर पे भी डायरेक्ट सवाल है, तो ऑर्थो सेंटर पे भी सवाल है, सेंट्रॉइड पे भी डायरेक्ट सवाल है ना, तो इन सब चीजों को अच्छे से फोकस कर लीजिए। बोला अल्फा बीटा और इस तरह के सवाल को करने में बच्चों को एक्चुअली दिक्कत आ जाती है, पता नहीं क्यों, जबकि है बहुत सिंपल सवाल। ये सब दो हज़ार तेईस के JEE Mains है, आप देख सकते हैं, है ना। हाँ कैलकुलेशन होगा थोड़ा बहुत यार, उतना तो फेस करना पड़ेगा, Straight Line कोनिक पढ़ हो आप, है ना, तो वो तो करना पड़ेगा। ए है थ्री कॉमा माइनस सेवन, बी है minus one comma two, and the point C is four comma five, है ना, फोर कॉमा फाइव। तो alpha comma beta is the ortho centre. तो हम लोग ने दो ऑल्टीट्यूड, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि दो ऑल्टीट्यूड सॉल्व कीजिएगा ना, दो अल्टीट्यूड सॉल्व कीजिएगा काम बन जाएगा आपका। अब बोलो सर ऑल्टीट्यूड कैसे सॉल्व करें, जैसे alpha beta is the ortho centre है ना, आप कोई टेन ए वाला फॉर्मूला लगाए तो भाई tan A tan B tan C निकालने में बहुत समय निकल जाएगा। तो लेके चलिए प्रोडक्ट, क्योंकि ये परपेंडिकुलर है तो प्रोडक्ट स्लोप का माइनस वन, जैसे इसका स्लोप देखिए beta plus seven upon alpha minus three into इधर स्लोप देखिए five minus two that is three और four minus minus one that is five, है ना, इक्वल टू माइनस वन, ये बनेगा, है कि नहीं। दूसरा हम अगर इधर से निकालेंगे है ना तो कितना आएगा, beta minus two upon alpha plus one into इधर स्लोप निकाली पांच सात बारह और चार में तीन का एक is equal to minus one, ऐसा कुछ। अब अगर इसको लिखना चाहते हैं आप तो कितना आएगा, three beta plus twenty one equal to minus five alpha plus fifteen, है ना, ऐसा। तो five alpha plus three beta इधर लिख देता हूं मैं ना, five alpha plus three beta, five alpha plus three beta equal to, या इधर ही ले आइए इसको भी, plus six equal to zero, ठीक है। इधर से निकालिएगा तो कितना आएगा, twelve alpha minus twenty four equal to minus alpha minus one, यानी कि इसको इधर लाइएगा तो ओहो, तो इसको इधर लाइएगा तो अल्फा प्लस ट्वेल्व बीटा और minus twenty three equal to zero, शायद ऐसा। अब फिर से वही दो इक्वेशन दो वेरिएबल वाली कहानी आ गई है और फिर से हमें दो इक्वेशन दो वेरिएबल सॉल्व करना पड़ेगा और उसकी वैल्यू निकालनी है nine alpha minus six beta plus sixty, है ना। तो अब यहाँ से अल्फा बीटा निकालेंगे अगर आप तो ऐसा होगा कि इसको फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए और सबट्रैक्ट कीजिए तो ये फाइव अल्फा कट जाएगा, बारह पच्चीस साठ में से तीन गया संतावन अल्फा और माइनस एक सौ पंद्रह और माइनस एक सौ इक्कीस, है ना, एक सौ इक्कीस कटने वाला तो कुछ लग नहीं रहा है, तो एक सौ इक्कीस बटा संतावन। ऐसे जब बीटा निकालेगा तो बहुत, सॉरी बीटा है ये तो, ये तो बीटा है, बीटा ही आएगा ना। तो अल्फा यहां से निकालिएगा तो दिस इज ट्वेंटी थ्री, या फिर ऊपर वाले से निकाली तो फाइव अल्फा, क्योंकि थोड़ा सा महंगा कैलकुलेशन लग रहा है। हम्म। तीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो तीन दूनी छः और तीन, तीन सौ तिरसठ और प्लस छः गुने संतावन अपॉन संतावन इक्वल टू जीरो, यानी कि five alpha is equal to minus of सात छः बयालीस के दो हासिल चार, छः पचे तीस चार चौंतीस, तो तीन दो पाँच है ना, तीन दो पाँच, छः चार दस के जीरो हासिल एक तीन तीन छः एक सात, तो मुझे लग रहा है कि देखो ये पाँच से कटेगा तो पाँच एक सौ इकतालीस आ रहा है शायद। आ, ये और भी कट सकता है, है ना, लेकिन एलसीएम सेम ही रखना पड़ेगा तो ज़्यादा बेहतर है, है ना, इस तरीके से। अब यहाँ पे भी ऐसा नहीं खत्म हो गया है ना, अभी भी आपको इसको नाइन अल्फा से मल्टीप्लाई करोगे, सिक्स बीटा से मल्टीप्लाई करोगे, प्लस सिक्सटी लगाओगे, तब जाके वैल्यू निकल के आएगी। तो यानी कि यहाँ से ये कैलकुलेटिव हो जाएगा। आ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे को फील है कि मैं इसको थोड़ा छोटा कर सकता हूँ इस पूरे कैलकुलेशन को, मतलब बिना अल्फा बीटा निकाले we will directly find this value, है ना। और अगर आपको पसंद आए तो टाइम स्टैम्प के साथ जरूर बताइएगा कि ये चीज़ आपको कैसे लग रही है। मेरे को ऐसा लग रहा है कि हो जाएगा। मुझे nine alpha minus six beta चाहिए, तो मैं क्या सोचता हूँ कि मैं डायरेक्ट ये कैसे क्रिएट कर सकता हूँ, ये वाला एक्सप्रेशन नाइन अल्फा, मैं इसको एक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूँ और इसको वाई से, और दोनों को जोड़ देते हैं, है ना। ये फाइव भूल जाओ, है ना, ये प्रीवियस का था, है ना, तो इसलिए इसको मत दिमाग में रखना, है, इसको भूल जाओ। तो मेरे ख्याल से फाइव एक्स और प्लस वाई, है ना, अल्फा का कोएफिशिएंट होगा ना, फाइव एक्स प्लस वाई, और वो मुझे नाइन चाहिए, ठीक है। बीटा का कितना है, थ्री एक्स और प्लस ट्वेल्व वाई, ये मुझे माइनस सिक्स चाहिए, ये मुझे माइनस सिक्स चाहिए। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि इसको नहीं तो आप तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए और इसको पांच से, तो पंद्रह एक्स पंद्रह एक्स साफ हो जाएगा, तीन वाई और साठ में से तीन गया संतावन वाई, है ना, मेरे ख्याल से ऐसा आ रहा है। और ये छह पच्चीस तीस और नौ तिया सत्ताईस, तो तीस और सत्ताईस फिर से माइनस संतावन, तो यानी कि y की वैल्यू मुझे लग रहा है माइनस वन आ रही है। Y अगर माइनस वन आ रहा है तो x की वैल्यू टू आ रही है। मतलब अगर आप पहले वाले को टू से मल्टीप्लाई करें और दूसरे वाले को माइनस वन से और जोड़ दीजिए, तो ये एक्सप्रेशन डायरेक्ट बन जाएगा आपका, है ना, ये एक्सप्रेशन डायरेक्ट बन जाएगा। देखिएगा, ये देखिए tan alpha minus alpha is nine alpha, six beta minus twelve beta is minus six beta, देखो बन गया ना। <laughs> और देखिएगा बारह और बारह और प्लस तेईस, तेईस दो पच्चीस पैंतीस, तो साठ नहीं बना है, है ना। तो हम लोग बोले कि इसमें जो लैकिंग है, अगर मैं इसमें पच्चीस जोड़ दूं तो साठ बन जाएगा, यानी कि हम लोग बोले कि इसकी वैल्यू जो होगी दैट मस्ट बी पच्चीस, क्योंकि आप समझ गए ना कि हमारे पास प्लस पैंतीस तक की वैल्यू जीरो आई थी, है ना, this is equal to zero, है ना, इसको टू से इसको माइनस वन से, तो पच्चीस दोनों साइड जोड़ देंगे तो मेरे ख्याल से ये आंसर आ जाएगा। So the answer will be ये आ गया। तो बिना अल्फा बीटा निकाले भी अगर हम थोड़ा सा समझ बूझ का प्रदर्शन करें तो मेरे ख्याल से जल्दी निकल जाएगा, ये सब अल्फा बीटा निकालने से बेहतर है, है ना। चलिए स्ट्रेट लाइन मेरे ख्याल से आपको पता ही है वैसे तो, है ना। <laughs> एंगल बिटवीन लाइंस की अगर हम बात करें तो ये एंगल बिटवीन द लाइंस नहीं है, ये तो स्लोप की बात कर रहा है कि अगर आपके पास एक्स वन वाई वन है और x two y two joining two lines है, sorry x one y one x two y two joining कोई लाइन है, तो उसका स्लोप हम इस तरीके से देते हैं, ये आपको पता ही होगा मेरे ख्याल से, है ना। हाँ, एंगल बिटवीन द लाइंस ये वाली चीज़ है, पता नहीं यहाँ पे क्यों लिखा हुआ है।
Yes, angle between lines का फॉर्मूला आपको पता होगा कि अगर दोनों लाइंस हैं और दोनों में स्लोप्स क्या हैं m1 और m2, तो this is how we write down the equation tan theta equal to m1 minus m2 upon 1 plus m1 m2 का मॉड। अगर m1 m2 बराबर है तो दोनों लाइंस पैरेलल है, m1 m2 minus one है तो दोनों लाइंस कैसी होंगी, परपेंडिकुलर होंगी, है ना। आ, और अगर m1 plus m2 zero है, यानी कि दोनों का स्लोप का सम जीरो है, तो एक का इंक्लिनेशन थीटा है तो दूसरा नहीं समझ में, जैसे m1 plus m2 अगर जीरो है तो ऑफ कोर्स tan थीटा है तो दूसरा माइनस tan थीटा होगा, यानी कि पाई माइनस थीटा होगा, तो यानी कि एक का थीटा इंक्लिनेशन है तो दूसरे का पाई माइनस थीटा, तो इसलिए बोलते हैं क्या कि equally incline to coordinate axis. m1 m2 1 है तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बनाएगा, क्योंकि tan theta into cot theta 1 होता है, तो एक थीटा है तो दूसरे का क्या होगा, pi by two minus theta. तो दीज आर बेसिक थिंग्स, है ना। इंटरसेप्ट की बात करें तो जैसा कि मैंने एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में भी आपको समझा ही दिया था कि अगर लाइंस के इक्वल इंटरसेप्ट है तो स्लोप क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। और इफ अ लाइन, अच्छा इंटरसेप्ट किसको कहते हैं, तो जहां भी एक्स एक्सिस को काटेगा वो एक्स इंटरसेप्ट कहलाएगा, जहां भी लाइन एक्स एक्सिस को काटेगी वो एक्स इंटरसेप्ट, और जहां भी वाई एक्सिस को काटेंगे that will be called as y intercept, है ना। अगर line equally inclined with the coordinate axis है या फिर line cuts off equal non zero distances from the origin, तो स्लोप क्या हो जाता है, प्लस माइनस वन। तो आई होप जिन्होंने भी एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव वाले लेक्चर को देखा वो उसमें बिल्कुल अच्छे से मैंने एक्सप्लेन कर दिया था सारी बात। अगर इनकेस भूल गए हैं तो आप उस पार्ट को फिर से रेफर कर सकते हैं। These are the different I think आपको पता है ways in which we write line. जैसे पॉइंट स्लोप फॉर्म, मतलब अगर एक पॉइंट पता है लाइन के ऊपर एक्स वन वाई वन और उसका स्लोप पता है, तो this is how you write the equation y minus y one equal to m times x minus x one. Two point form, यानी कि दो पॉइंट्स दिए हुए लाइन पे x one y one x two y two, तो this is how you calculate the slope x y two minus y one, और नीचे क्या आ जाएगा x two minus x one, और किसी भी एक पॉइंट से या तो एक्स वन वाई वन या एक्स टू वाई टू से आप ऐसा लिख सकते हैं। मतलब इसी चीज को यूज किया गया, just instead of the slope m it has been written y2 minus y1 upon x2 minus x1। Then is slope intercept form, तो यानी कि अगर स्लोप पता है लाइन का और y इंटरसेप्ट पता है, y इंटरसेप्ट मतलब जीरो कॉमा सी पे काट रहा है मान लो, है ना, और स्लोप m है, तो this is how you write the equation y equal to mx plus c। अगर जनरल फॉर्म ऑफ लाइन दिया हुआ है ax plus by plus c equal to zero, तो सजा धजा के हम यहां तक आ सकते हैं कि जो स्लोप होगा that is negative of coefficient of x, that is a negative of coefficient of x upon coefficient of y, that is minus of a by b, that is minus of a by b। और ये इसका y इंटरसेप्ट आता है minus c by b। Y intercept या x इंटरसेप्ट निकालना है तो क्या करेंगे, अगर y इंटरसेप्ट निकालना है तो x को जीरो रख देते हैं, और अगर x इंटरसेप्ट निकालना है तो y को जीरो रख देते हैं। Very basic and simple thing है ना। इंटरसेप्ट फॉर्म ऑफ द लाइन किसको कहते हैं कि अगर x इंटरसेप्ट a है y इंटरसेप्ट b है, मतलब लाइन जो है इस तरीके से x एक्सिस को a कॉमा जीरो पे काट रहा है और y एक्सिस को जीरो कॉमा b पे काट रहा है, तो the line equation, the equation of the line is x upon a plus y upon b equal to one, है ना। ये चीज यहाँ पे बतलाई गई है, ठीक है ना। तो x इंटरसेप्ट y इंटरसेप्ट कैसे, एक होता है नॉर्मल फॉर्म ऑफ द लाइन। देखिए नॉर्मल फॉर्म ऑफ द लाइन भी बहुत सिंपल है, x cos alpha plus y sin alpha equal to p। P क्या है, है ना, ये देखिएगा, p इस लाइन का ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, p इस लाइन का ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस p है, और ये जो परपेंडिकुलर जो पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है, पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बना रहा है, अगर वो अल्फा है तो इस लाइन की इक्वेशन को आप लिख सकते हैं x cos alpha plus y sine alpha equal to p. इस लाइन की इक्वेशन को आप लिख सकते हैं x cos alpha plus y sine alpha equal to p। और ये जो अल्फा होता है, यानी ये जो एंगल है, ये देख सकते हैं जीरो से घूमते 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 कहां तक जा सकता है आपका two pi. That's why it is written alpha is between zero से टू पाई। फिर नेक्स्ट एक होता है पैरामीट्रिक फॉर्म। पैरामीट्रिक फॉर्म में क्या होता है कि एक पॉइंट दिया रहता है x one y one and there is a parameter given कि इस पॉइंट से आर डिस्टेंस पे एक और पॉइंट है x comma y, moving point है। फिर से एक बार कर लेते हैं। हेलो कि एक फिक्स पॉइंट है एक्स वन वाई वन और हम लोगों ने कि इससे आर डिस्टेंस, आर जो है वो अल्जेब्रिक डिस्टेंस है, आर पॉजिटिव भी हो सकता है, आर नेगेटिव भी हो सकता है। जब आर पॉजिटिव होगा तो इस पॉइंट से ऊपर के डायरेक्शन के लाइन मिलते हैं, इस पॉइंट से आगे के पॉइंट्स मिलते हैं, ऊपर के पॉइंट्स मिलते हैं ना, आर नेगेटिव पे नीचे के पॉइंट्स मिलते हैं ना। और ये जो थीटा है ये angle of inclination of the line है, ये गिवन है। सुनना ध्यान से क्या बोला जा रहा है। ये पहली चीज गिवन है एक्स वन वाई वन, मतलब ये पॉइंट दिया हुआ, इस लाइन का इंक्लिनेशन दिया हुआ एक्स एक्सिस साथ थीटा, मतलब इसको आप आगे बढ़ाइए ना इधर, ये थीटा दिया हुआ है ना, ये थीटा दिया हुआ है। और बोला कि इससे अल्जेब्रिक डिस्टेंस आर पे अगर आर पॉजिटिव तो ऊपर के साइड के पॉइंट मिलेंगे और आर नेगेटिव है तो इससे नीचे के साइड के पॉइंट मिलेंगे, कभी भी है ना, चाहे एक्यूट एंगल हो चाहे ऑब्ट्यूज एंगल हो, हमेशा यही होगा। तो हम लोग बोलते हैं क्या कि इस लाइन की इक्वेशन को हम ऐसे लिखते हैं, कैसे, x minus x one upon cos theta, this is x, this is x one, तो x माइनस एक्स वन ऐसे याद रखिएगा, y माइनस वाई वन, ठीक है ना। तो x minus x one upon cos theta, y minus y one upon sine theta equal to क्या हो जाएगा आर। इसको लिखने का एक और तरीका है, हाँ इस तरीके से, x equal to x one plus r cos theta, the variable point x comma y should be written like this, x one plus r cos theta and y equal to y one plus r sin theta. This is how you should write this. X equal to x1 plus r cos theta and y equal to y1 plus r sin theta. x1 y1 fixed point on the line, r क्या है, पैरामीटर है, r के चेंज होने पे x comma y अलग अलग मिलेगा, है ना। थीटा फिक्स है, x1 y1 क्या है, फिक्स है। R can be positive, r can be negative. R जब पॉजिटिव होता है तो x1 y1 से ऊपर की साइड के पॉइंट मिलेंगे और r नेगेटिव होगा तो नीचे की साइड के पॉइंट मिलेंगे, है ना। जब कभी भी क्वेश्चन में distance along the line involve हो तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं ना। जब कभी भी क्या हो, डिस्टेंस अलोंग द लाइन की चर्चा हो रही है तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। This is your parametric form. Now coming back to questions. हालांकि अभी भी कुछ खास नहीं दिया है, आ, खतरनाक सी इक्वेशंस दी हुई हैं और इसके बारे में बोला कि सेंट्रोइड दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोगों ने कि ये ए मान लिया, ये बी मान लिया और ये सी मान लिया। आ, तो जो ए बी है उसकी इक्वेशन है two x plus y equal to zero guys, जो BC है यानी कि ये वाला x plus P Y equal to twenty one a and a is not equal to zero, है ना। और जो आपका सी ए है this is x minus y equal to three, मतलब ए वाला पॉइंट तो आ जाएगा आपका। आ, y को माइनस टू एक्स रख दीजिए, थ्री एक्स हो जाएगा ना, तो x की वैल्यू वन और y की वैल्यू शायद माइनस टू है ना, वन कॉमा माइनस टू ये वाला पॉइंट आ रहा है निकल के। आपको b और c के बारे में बोल रहे हैं और BC का स्क्वायर निकालना है, तो अगर ये पॉइंट्स पता चल जाएंगे तो काम हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे पैरामीट्रिक लगाने का ऐसा तो कोई मुझे डायरेक्ट चीज नहीं दिख रहा है, क्योंकि उसके लिए कोई पॉइंट वाइंट पता होना चाहिए, तो डायरेक्ट वैसे कोई फिक्स पॉइंट दिया हुआ नहीं है, तो मैं पैरामीट्रिक तो नहीं जाऊंगा। हाँ, एक और तरह का पैरामीट्रिक होता है ना, इसका भी बड़ा ध्यान रखना चाहिए। This is also a way in which we write the line in parametric form. हम क्या करते हैं कि एक्स कोऑर्डिनेट को कोई सर्टेन वैल्यू असाइन कर देते हैं। जैसे एक्स को मैंने मान लो कि ले लिया ए, uh, या अल्फा ले लिया है ना, ए ऑलरेडी यूज्ड है, है ना। एक्स को अगर अल्फा यूज कर दिया तो वाई कितना हो जाएगा, minus two alpha. This is also parameter, alpha is a parameter, alpha change करेगा तो इस लाइन के ऊपर डिफरेंट पॉइंट्स आ जाएंगे। जैसे अल्फा इक्वल टू वन पे ये पॉइंट आया होगा, है ना। आप कंफ्यूज मत होइएगा, बस ये समझिए कि हम किसी भी लाइन पे इस तरह से पॉइंट्स सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे इसमें देखते हैं सी में, अब सेम अल्फा नहीं ले सकते क्योंकि ये इधर वाली लाइन पे है ना, और ये दोनों पॉइंट्स इसको सेटिस्फाई करेंगे, है ना। तो हम बोले कि अगर मैंने इसमें आ, y को बीटा ले लिया तो x हो जाएगा आपका बीटा प्लस थ्री, है ना। y को अगर मैंने बीटा लिया तो बीटा प्लस थ्री, इस तरीके से। तो ये भी एक बड़ा इंटेलिजेंट वे है to take point on a line, है ना। ये बिल्कुल ध्यान रखिएगा, है ना, ये बहुत बार यूज होता है, ठीक है। अब ये दोनों पॉइंट्स वैसे तो इस पर लाई करेंगे, ये भी बात है ना, और इसी के बीच का डिस्टेंस मतलब अल्फा बीटा बेसिकली हमें निकालना पड़ेगा। अच्छा ठीक है, और हाँ एक चीज और दी हुई है, P two comma A is the centroid, ये भी एक अच्छा इंफॉर्मेशन है। तो सेंट्रॉइड वाला फंडा लगाते हैं ना, सेंट्रॉइड का फंडा क्या होता है भाई कि वही एक्स कोऑर्डिनेट्स का sum, that is alpha plus one plus beta plus three upon three equal to two, तो यानी दिस इज सिक्स, तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू मुझे लगता है टू आ रही है। एक तो ये इक्वेशन आ गई। दूसरी equation minus two alpha minus two और plus beta upon three equal to a, तो this is three a, this is three a, है ना। और हम इन दोनों को अगर घटाते हैं तो मुझे लगता है अल्फा आ जाएगा। बीटा इसमें घटाओ तो alpha minus two alpha is three alpha plus two, beta minus beta is zero and this is two minus three a, okay. तो two is gone, alpha has value minus a, बहुत प्यारी वैल्यू आई है तो <laughs> अल्फा की वैल्यू क्या आ रही है माइनस ए, और बीटा यहां से हो जाएगा मुझे लग रहा है टू प्लस ए, यानी अल्फा और बीटा आपको एक ही टर्म में आ गया, लेकिन एक ही वैल्यू निकाले बिना काम नहीं चलेगा, है ना। ए निकल गया मतलब अल्फा बीटा निकल गया तो मेरा काम तो हो जाना चाहिए, है ना। मुझे निकालना क्या है बीसी का स्क्वायर, हाँ, तो इसके बीच का डिस्टेंस अल्फा बीटा निकालना पड़ेगा। अच्छा अब हम लोग बोले कि ये पॉइंट इस पर भी लाई कर रहा है, है ना, तो हम इसमें अगर सेटिस्फाई कराते हैं, अच्छा अल्फा अगर माइनस ए हो गया तो ये पॉइंट हो जाएगा माइनस ए comma two a. तो ये पॉइंट इसको अगर सेटिस्फाई कर रहा है तो minus a plus two a p equal to twenty one a. अच्छा एक चीज बड़ा ध्यान से देखिएगा, ए नॉन जीरो है तो एक एक काट सकते हो आप, तो two p equal to twenty two, तो पी की वैल्यू आ गई झट से हमारी कितनी आ गई इलेवन, यानी ये इक्वेशन आ गई x plus eleven y equal to twenty one a, ऐसी इक्वेशन आ गई है ना। और beta is two plus a, तो यानी ये पॉइंट कितना हो जाएगा देखना, two plus a plus three मतलब five plus a comma two plus a, ये भी पॉइंट इसके ऊपर लाई कर रहा है, तो ए की वैल्यू अब निकल जाएगी मुझे लग रहा है। तो x मतलब five plus a plus eleven y मतलब eleven twenty two plus eleven a equal to twenty one a है ना। तो ग्यारह एक बारह ए, उधर जाएगा तो नाइन ए और बाईस और पांच सत्ताईस, तो ए की वैल्यू मुझे लग रहा है थ्री आ रही है ना। तो बहुत इंटेलिजेंट कैलकुलेशंस करने पड़ रहे हैं गाइस, है ना, और कैलकुलेशन ही है सीधा सीधा। तो अल्फा सॉरी ए अगर थ्री है तो अल्फा आ गया, हाँ सॉरी यहाँ पे रख देते हैं ना सीधा ही, ए थ्री आ गया तो ये पॉइंट आ गया माइनस थ्री कॉमा सिक्स, और अगर ए थ्री आ गया है तो this is going to be seven comma five. तो बी सी स्क्वायर अगर निकालते हो तो सात और तीन दस, मतलब सौ, पता नहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं है ना, एक सौ एक टाइप का आ रहा है क्या, ए की वैल्यू आई है मेरी थ्री, तो माइनस थ्री कॉमा सिक्स, हाँ यहाँ कुछ गड़बड़ है, पाँच तीन आठ कॉमा पाँच, एक मिनट यार देख लेता हूँ फिर से, पाँच तीन आठ और कॉमा पाँच, हाँ तो आठ तीन ग्यारह, आठ तीन ग्यारह मतलब एक सौ इक्कीस और प्लस एक, शायद एक सौ बाईस आना चाहिए, एक बार आप चेक कर लीजिएगा, है ना, एक सौ बाईस, ठीक है ओके। तो दिस इज एक सौ बाईस। अगले सवाल पे आते हैं गाइस, है ना, अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल क्या रहेगा, the equation of two sides of a variable triangle, है ना, एक वेरिएबल ट्रायंगल है जिसके दो साइड फिक्स है, x equal to zero, y equal to three, and its third side is a tangent to this parabola. तो तीसरा साइड इस पे टेंजेंट है, the locus of its circumcentre, है ना, सरकम सेंटर के ऊपर देखो सवाल आ गया। तो उनको पता है कि बच्चे कहाँ खौफ खाते हैं, उसके हिसाब से ही खेल रहे हैं भाई, है ना, किन सब वर्ड्स को देखते ही बच्चों को परेशानी हो जाती है, ठीक है। ये है आपका parabola y square equal to six times x, और यहाँ पे एक लाइन है शायद y इक्वल टू थ्री, तो यहाँ पे y कोऑर्डिनेट का थ्री है तो तीन तीन नौ बटा छः, नौ बटा छः मतलब थ्री बाई टू हो जाएगा शायद ये पॉइंट, हाँ। और तो दो तो यही है x इक्वल टू जीरो और y इक्वल टू थ्री, और तीसरा शायद इस पर टेंजेंट है, तीसरा इस पर टेंजेंट है इस तरीके से।
है ना। आपको पॉइंट पता ही है कि ये कैसे, अच्छा मेरे को निकालना है क्या, लोकस ऑफ द सर्कमसेंटर। इसमें हमें टेंजेंट लिखना आना पड़ेगा, है ना। <laughs> इसके ऊपर हमारा टेंजेंट होता है T Y equal to X plus A T square. हम अगर इसको A T square comma two A T मानते हैं गाइस, तो T Y equal to X plus A T square, this is how we write down the tangent, है ना। और ये पॉइंट फिर आ जाएगा जीरो कॉमा एटी, एक्स को जीरो कर दो, ए की वैल्यू निकाल सकते हो, सिक्स एक्स है ना, तो फोर ए इज सिक्स, तो ए की वैल्यू आ जाएगी दो तीन छः, तीन बटा दो, है ना, ठीक है। और ये पॉइंट का जैसे कि आपको पता है y कोऑर्डिनेट थ्री है, तो y कोऑर्डिनेट अगर थ्री रखोगे तो x की वैल्यू आएगी three t minus A T square, x की वैल्यू ये आ जाएगा। अब एक ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तो राइट एंगल ट्रायंगल का, है ना, राइट एंगल ट्रायंगल का जो सरकम सेंटर होता है वो मिड पॉइंट होता है इसका, हाइपोटेनस का। तो हम लोगों ने कि हमें इसके मिड पॉइंट का लोकस निकालना है, जिसमें एक पॉइंट है देखना three t minus A T square comma three, और दूसरा पॉइंट इधर आ रहा है जीरो कॉमा एटी, ऐसा कुछ आ रहा है। तो अगर ये मिड पॉइंट है दोस्त, तो h कितना आ जाएगा, है ना, h बाई टू ये आ जाएगा, तो यानी कि हम लोग बोल सकते हैं टू एच, टी बाहर निकाल लो तो थ्री माइनस टी आ जाएगा, थ्री माइनस ए टी आ जाएगा, सॉरी, ये चीज आ जाएगी। इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं कि जो टू के होगा, है ना, टू के जो होगा, this is going to be three plus eighty, इस तरीके से आ रहा है। अब हमको लोकस निकालना है, मतलब h कॉमा एच के में इक्वेशन निकालनी है ना। तो अब हम लोग क्या कर सकते हैं कि हमें यहां से t को आउट करना पड़ेगा भाई, तो यानी यहां से टू के माइनस थ्री है ना, देख लो ध्यान से, अपॉन ए, तो टू की टू के minus three upon A is T, ठीक है। और इधर से क्या आएगा, two h equal to T, है ना, that is two k minus three by A and into ये टी है ना, और अंदर है three minus eighty, three minus eighty मतलब ये चीज हो जाएगी टू के माइनस थ्री, ठीक है। तो this is two h, A की वैल्यू अभी निकाली थी मैंने, ए की वैल्यू तो थ्री बाई टू, तो नीचे थ्री आ जाएगा और ऊपर टू आ जाएगा, and this is two k minus three guys. और यहां देखना थ्री और थ्री सिक्स आ जाएगा शायद, माइनस टू के, तो ये टू भी गया, इधर से आएगा तो three h and equal to twelve k और प्लस सिक्स के, हाँ, फिर माइनस फोर के स्क्वायर और माइनस एटीन, सबको इधर ले आइए, सबको इधर ले आइए। तो मेरे ख्याल से यहां से देख सकते हैं फोर वाई स्क्वायर प्लस नहीं माइनस माइनस बारह छह अठारह, eighteen y plus three x plus eighteen, Four y square minus eighteen y plus three x plus eighteen, है ना, यही था शायद। Four y square minus eighteen y plus three x plus eighteen equal to zero. तो दिस इज आंसर। तो थोड़ा पेशेंटली इसमें टी को एलिमिनेट करना इज द इंपॉर्टेंट स्टेप। अगर यहाँ तक आने के बाद अगर टी, और इसमें भी बहुत अच्छी तरीके से कैलकुलेशन करना पड़ेगा कि आपको ये चमकना चाहिए कि भाई ये पॉइंट है, इस तरीके से हमें लाइन टेंजेंट लिखना चाहिए, है ना, तभी जाके बात बन पाएगी, है ना। देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल फिर से आ गया आपके पास, कुछ ऐसा ही है कि triangle is formed by the tangent at the point two comma two on the curve this and this. तो टू कॉमा टू मुझे लग रहा है कि दोनों को ही सेटिस्फाई कर रहे हैं, आप देख लो, है ना। तो मुझे लगता है कि कुछ डायग्राम वायग्राम अच्छे से बनाना पड़ेगा। पहले तो ये है x square plus y square equal to four x, मतलब टू कॉमा जीरो ऐसा कुछ, ऐसा कुछ अच्छा, और है ना ऐसा। और ये पॉइंट है शायद आपका टू कॉमा जीरो, और ये पॉइंट एग्जैक्टली टू कॉमा टू ऊपर है, और ये पॉइंट भी है ना। अब जो y square equal to x वाला पैराबोला है वो भी बड़ा बेहतरीन है, वो कुछ ऐसा है, ये कुछ ऐसा है पैराबोला, देख लो। अब देखना, अब बोला कि a triangle is formed by the tangents at this point. तो देखो भाई इस पे तो टेंजेंट बहुत क्लियर कट है, आ, सर्कल वाला, सर्कल वाला टेंजेंट तो बिल्कुल ऐसे बिंदास जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं इसको, ऐसा है, है ना। Y इक्वल टू टू, और क्या बोल रहे हैं, and the line x plus y equal to two, है ना, तो उसका भी देखना पड़ेगा अपने को, क्योंकि x plus y equal to two है तो दोनों इंटरसेप्ट इसका माइनस टू होगा, तो ये लाइन तो कुछ भाई ऐसे ही बनेगी, ठीक है। आ, ये पॉइंट निकालना बड़ा आसान काम है क्योंकि ये x plus y plus two और ये y इक्वल टू टू रखोगे तो x की वैल्यू शायद माइनस फोर और कॉमा टू ऐसा कुछ आएगा, y टू है ना। और ये पॉइंट आपको पता ही है टू कॉमा टू है। फिर अब एक और टेंजेंट बनेगा जो इस पैराबोला का टेंजेंट होगा दोस्त, है ना, ये वाला कुछ ऐसा आएगा ना, देख लो। और इस टेंजेंट की इक्वेशन लिखोगे आप फिर से टू कॉमा टू पॉइंट पे ही लिखोगे, है ना। तो हमारे पास ये है, तो y y one equal to x plus x one by two, यानी कि मुझे लग रहा है कि two y equal to x plus two, ये लाइन, ये लाइन, और ये एक्स एक्सिस को कहाँ काटेगा, जहां y जीरो होगा, ये भी माइनस टू कॉमा जीरो पे ही काटेगा। सॉरी सॉरी सॉरी, ये शायद इसको थोड़ा ऊपर ले आते हैं, if you guys don't mind. ये पॉइंट हो गया minus four comma two, clear cut, है ना। ये पॉइंट दोनों के इंटरसेक्शन का पॉइंट है, माइनस टू कॉमा जीरो। ये भी देख लो, y जीरो रखोगे तो x माइनस, ये तीनों लाइंस बन रही है, इससे ट्रायंगल बन रहा है ना। तो triangle is form by the tangent at the point two comma two, तो इस पे भी टेंजेंट बना लिया, y square equal to six x, इस पे भी बना लिया है ना, एंड दिस लाइन, तो ये ट्रायंगल। अब बोला कि small r is the radius of the circumcircle, तो स्मॉल आर जो है radius of the circumcircle, मतलब ये जो सरकम सर्कल है ना, उस मतलब जो भी ये सरकम सर्कल बनेगा उसके रेडियस को कैपिटल आर की जगह स्मॉल आर बोल दिया इसने, है ना। तो स्मॉल आर स्क्वायर निकाली। तो देखिए कैपिटल आर की जो वैल्यू होती है बाई फॉर्मूला, है ना, अब ये देखो एसओटी का पार्ट आ गया, तो ये सब पूछते हैं ना, इसलिए मैं एसओटी हमेशा पढ़ाता हूँ, कभी भी स्किप नहीं करता। तो small r is what, A B C upon four delta. आपको बोले स्मॉल आर ये इन रेडियस नहीं बेटा, ये कैपिटल आर वाला है, उसको लिख इसने स्मॉल आर दिया, बट है तो वो कैपिटल आर, तो फॉर्मूला वही लगेगा। तो ए बी सी साइड्स निकालना बड़ा आसान है। जैसे ये वाला साइड जो है ये है सिक्स, ये वाला डिस्टेंस फॉर्मूला बिल्कुल इजी है, चार और चार है ना आठ, तो शायद ये टू रूट टू हो जाएगा। और ये वाला चार और सोलह बीस, तो ये टू रूट फाइव। तो स्मॉल आर की वैल्यू हो जाएगी ए बी सी, मतलब ए कितना हो गया, एक तो हो गया सिक्स, एक हो गया टू रूट टू और एक हो गया टू रूट फाइव।
और कोई बोले डेल्टा सर, अब तो delta half base into height कर लेते हैं। हाइट कितना है, यहाँ से यहाँ तक का लेंथ हाइट है और ये सॉरी बेस है और ये हो गया आपका हाइट। तो मेरे ख्याल से देखो बेस तो क्लियर है सिक्स है और हाइट जो है वो ये वाला लेंथ है, तो ये y इक्वल टू टू वाली लाइन है तो टू आ जाएगा। तो ये टू गया, ये सिक्स गया। अच्छा A B C by four delta, एक फोर भी आएगा यार, ये चार गया, दिस इज रूट टेन। यानी हमें आर स्क्वायर की वैल्यू पूछ रहे हैं तो the answer is going to be ten. तो हालांकि देखा जाए तो ये भी बहुत बेसिक लेवल का सवाल है, बस अगर लास्ट में अगर आपको ये चीज क्लिक कर जा रही है कि A B C by four delta लगाना है और प्यार से थोड़ा डायग्राम बना लेना है यार, सब समझ में आ जाएगा, है ना। अगले सवाल पे आ जाते हैं, अगले सवाल पे आ जाते हैं। इस सवाल में क्या कह रहा है कि straight line cut off the intercepts O A A and O B equal to B दिया हुआ है, ठीक है, on the positive directions of x axis and y axis respectively. This is O, this is capital A, this is B. तो स्मॉल ए स्मॉल बी बोल रहा है, है ना। If the perpendicular from origin O to this line makes an angle pi by six with positive direction of y axis, मतलब यहां से जो परपेंडिकुलर ड्रॉप कर रहे हैं ये y axis के साथ पाई बाई सिक्स, मतलब ये एंगल पाई बाई सिक्स बना रहा है, तो ये angle of course pi by three हो गया गाइस, ये एंगल पाई बाई थ्री हो गया, है ना। If the perpendicular from origin makes this angle pi by six with y axis, मतलब ये y pi by six है, ये pi by three, and the area of the triangle OAB is given to be this 98 by 3 root 3। तो भाई ये नॉर्मल फॉर्म वाली लाइन लिख लेते हैं यार, है ना। देखो नॉर्मल फॉर्म का भी यूज कर लिया इसने, x cos अल्फा, तो cos अल्फा मतलब cos pi by three plus y sin alpha, sin alpha मतलब हो गया sin pi by three, sin pi by three मतलब हो गया root three by two equal to p। P क्या होता था, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस अभी बताया था थोड़ी देर पहले, है ना, p हो गया। तो हम क्या a और b निकाल सकते हैं? यस, इंटरसेप्ट फॉर्म में बदल दो इसको, तो p से डिवाइड कर लो, तो x by two p and y upon, sorry plus y upon, है ना, p से डिवाइड कर दिया, two p upon root three equal to one, है ना, इंटरसेप्ट फॉर्म भी लग गया। तो ये पॉइंट हो गया टू पी कॉमा जीरो और ये पॉइंट हो गया zero comma two p upon root three. अब इसी का एरिया दिया हुआ है, इसी का एरिया दिया हुआ है, तो हम ले लेंगे जो 98 बाई थ्री रूट थ्री दिया हुआ है, this is the area of this triangle, that is half into two p into two p by root three, ठीक है। ये रूट थ्री और ये गया तो एक रूट थ्री आएगा नीचे, ये भी गया, एक टू जाएगा और ये टू से जाएगा तो फोर्टी नाइन, और पी स्क्वायर इज फोर्टी नाइन, तो पी की वैल्यू आ गई गई सेवन। सेवन का मतलब क्या हो गया कि ये बच्चों हो गया फोर्टीन कॉमा जीरो, है ना। ये बहुत बेसिक सवाल दिया है इन्होंने, zero comma fourteen by root three, है ना। थोड़ा सा पेशेंस से इतना बड़ा सवाल देख के एक तो पहले बच्चा डर जाता है, तो थोड़ा पेशेंस लगाइएगा तो ही आपको यहां तक पहुंच जाएगा। अब a square minus b square पूछ रहे हैं, तो this is I think simple.
फोर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा ना, तो मुझे लग रहा है वन नाइनटी सिक्स और one minus two by one by three is two by three, three ninety two by three है ना। यस, तो the answer should be A Agra. देख लो भाई, तो बहुत ही ए बी की वैल्यू पता चली गई और अब आप A square minus B square कर दो, हो गया खेल। अगले सवाल पे आते हैं ना, अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल क्या कहता है कि if the orthocentre of the triangle whose vertices are this, अभी थोड़ी देर पहले जस्ट किया था है ना, ऐसा ही सवाल, अब बिल्कुल वैसा ही आ रहा है, और बोला कि then the quadratic equation whose roots are this. तो आप समझ रहे हो, मतलब ऑर्थो सेंटर निकालने के लिए फिर से वही काम कर लेना है ना। तो मेरे ख्याल से ये मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ, ये आप कर लीजिएगा, और ये पॉइंट भी बड़े आसान से, सॉरी, तो करके देख लीजिएगा, ठीक है गाइस। आगे बढ़ते हैं। The straight lines L one L two passes through the origin, ये सब बिल्कुल बेसिक इलस्ट्रेशन जैसे होते थे ना, वैसे सवाल है ना, जो अभी हमने ऑर्थो सेंटर से देखा। The straight lines L one L two passes through the origin and trisect, trisect मतलब तीन बराबर भागों में बांटना, the line segment of this line, तो ये भी हम लोग करते ही हैं। अब इस लाइन में क्या कह रहा है कि एक्स इंटरसेप्ट तो मुझे तो दिख ही रहा है, है ना, पैंतालीस से डिवाइड करोगे पांच और इधर शायद नाइन, ऐसा कुछ आएगा। तो ये पॉइंट है guys five comma zero and this point is zero comma nine, पैंतालीस से डिवाइड करो तो ये इंटरसेप्ट आ जाएंगे, है ना। और बोला कि इसको तीन बराबर भागों में बांट रहा है ना, the straight line L one L two passes through origin and trisect the line segment of this between the axis, मतलब एक्सेस के बीच में ये जो पोर्शन है, तो इसको अगर आप तीन बराबर भागों में बांटोगे तो दो पॉइंट आएंगे, है ना, और ये वन इज टू और ये one is to one is to one के रेशियो में आएंगे। तो सेक्शन फॉर्मूला लगाओ, जैसे ये पॉइंट निकालना आपको, तो इधर से वन और इधर से टू, है ना, ये पूरा टू, इधर से वन, है ना, इधर से पूरा टू, तो कैसे निकलेगा भाई, two into zero one into five, तो five by three, two into nine one into zero, eighteen by three that is six, ये पॉइंट है। अब इधर से निकालोगे तो ये टू इज टू वन निकलेगा, सेक्शन फॉर्मूला बेसिक, तो टेन बाई थ्री कॉमा एक मिनट नाइन बाई थ्री थ्री, है ना, ये आ रहा। तब बोला कि M one M two are the slopes of the lines M, जो भी है एल वन एल टू, तो मतलब हम लोग बोले कि ये जो लाइन्स है इनके स्लोप्स की बात हो रही है, तो ये तो बहुत ही सिंपल निकालना हो गया ना। आ, ये एक ओरिजिन है और एक पॉइंट ये है, तो स्लोप मेरे ख्याल से एम वन आ जाएगा आपका, वाई अपॉन एक्स आता है सीधा, तो six upon five by three मतलब एटीन बाई फाइव आ जाएगा एक तो, हाँ, और दूसरा स्लोप आ जाएगा three upon ten by three, तो नाइन बाई टेन, है ना, आसानी से निकाल लो, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अब बोला है कि ये लाइन लाइज ऑन, नहीं sorry, then the point of intersection of the line this with L, अच्छा इसका उसके साथ इंटरसेक्शन, तो y equal to M one plus M two कर लो, दोनों का स्लोप ऐड कर लो, तो इसको लिख दो छत्तीस बटा दस पैंतालीस बटा दस, तो पांच नौ पैंतालीस, नाइन बाई टू एक्स, ये आ गया। ये कौन सी लाइन हो गई, ये y equal to m one plus m. अब विथ एल, मतलब एल मतलब वो nine x plus five y, तो y की जगह यही रख दो nine x by two equal to forty five, तो नौ नौ पांच, है ना। अब ये two x plus five x seven x, तो मुझे लग रहा है x की वैल्यू आ रही है टेन बाई सेवन और y की वैल्यू, y की वैल्यू टेन बाई सेवन, तो फोर्टी फाइव बाई सेवन। तो ये मेरे ख्याल से इंटरसेक्शन है। बोला कि दिस पॉइंट लाइज ऑन, तो y माइनस टू एक्स करेंगे तो पैंतालीस में से बीस गया पच्चीस, नहीं पच्चीस बटा सात तो पांच नहीं होगा, सिक्स एक्स मतलब साठ, एक सौ पांच बटा सात, दस तो नहीं आएगा, है ना। Y माइनस एक्स पैंतालीस में से गया पैंतीस बटा सात पांच, है ना। तो सी इज द आंसर, है ना, सी इज द आंसर. तो बिल्कुल बेसिक सवाल था, है ना, अगर आप थोड़ा आराम से कैलकुलेशन कर जाओ तो बढ़िया है। आ, फिर एक होता है position of point with respect to line, तो मैं बस याद दिला देता हूँ क्या है कि दो point x one y one एक ही लाइन के सेम सेम साइड पे कब बोलते हैं, जब हम लोग बोले कि जब ए, जैसे अगर दो लाइन, एक लाइन है a x plus b y plus c equal to zero और कोई दो पॉइंट्स के बारे में बात हो रही है एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू, ये बोल रहा है कि सर सेम साइड कब लाई करेगा, तो हम लोग सेम साइड तब लाई करेगा जब आप a x one plus b y one plus c and a x two plus b y two plus c, इन दोनों का साइन सेम हो। मतलब अगर ये पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव, अगर ये नेगेटिव है तो ये भी नेगेटिव। तो एक्स वन वाई वन और x two y two same side of the line कब लाई करेगा, जब a x one plus b y one plus c and a x two plus b y two plus c दोनों के दोनों पॉजिटिव हो या दोनों के दोनों नेगेटिव हो। लेकिन अपोजिट साइड कब लाई करेगा, जब इन दोनों के साइन ऑपोजिट हो। मतलब a x one plus b y one plus c अगर पॉजिटिव है तो a x two plus b y two plus c negative हो, या वाइस वर्सा, या फिर यूं बोलने कि दोनों का प्रोडक्ट नेगेटिव हो जाए, दोनों का प्रोडक्ट नेगेटिव हो जाए तो भी हम लोग बोल सकते हैं कि ऑपोजिट साइड में लाई करेगा, है ना। देख लीजिएगा लेंथ ऑफ द परपेंडिकुलर निकालना आसान काम है कि अगर एक्स वन वाई वन से इसका लेंथ निकालना है परपेंडिकुलर का, तो सीधा हम यहाँ एक्स की जगह एक्स वन वाई की जगह वाई वन रख देते हैं, तो a x one plus b y one plus c का मॉड और नीचे root under coefficient of x और कोएफिशिएंट ऑफ वाई का स्क्वायर, मतलब a square plus b square. तो this is how we find length of perpendicular, है ना। अगले सवाल पे हम लोग आएंगे हम, ठीक है। चलो भाई, आ, इसमें क्या कह रहे हैं कि let B and C are two points on this line y plus x equal to zero, y plus x equal to zero is a line like this है ना, मतलब y equal to minus x है बेसिकली तो। And symmetric with respect to origin, मतलब अगर जितना दूर इधर है उतना दूर इधर है ना, बी और सी, ठीक है। And A is lying on this line and ABC is an equilateral triangle, then the area of the triangle ABC। अच्छा, इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या आपको ये पता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल में अगर आपको एरिया कभी भी निकलना हो और इनकेस अगर आपको देखो साइड पता है तब तो आपको पता ही है root three by four A square, लेकिन अगर आपको कोई भी एक ऑल्टीट्यूड, क्योंकि सारे ऑल्टीट्यूड सेम ही होंगे है ना, तो अगर आपको ऑल्टीट्यूड्स पता है, जैसे मान लीजिए कि इसका जो ऑल्टीट्यूड लेंथ है पी है, है ना, इसका जो ऑल्टीट्यूड लेंथ है पी है, तो ये हम आसानी से प्रूव कर सकते हैं कि इसका जो एरिया होगा this is P square upon root three. बाकी root three by four A square वो तो लगा ही सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और उसी से ये आता है ना कि अगर आपको ऑल्टीट्यूड का लेंथ पता है तो this is simply P square upon root three. अच्छा, एक चीज समझिएगा कि अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो इसका जो राइट बाइसेक्टर होगा उसी पे ये पॉइंट आएगा, क्योंकि आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल पता है तो ये दोनों बराबर ही होते हैं, है ना। तो जो राइट बाइसेक्टर होगा, जैसे ये एबीसी ट्रायंगल है आपका मान लीजिए, तो बीसी का जो राइट बाइसेक्टर होगा उसी पे आएगा। तो ये कह रहा है मेरा भाई कि ए पॉइंट इस पे लाई कर रहा है, और मेरे दिमाग में क्या आ रहा है, मेरे दिल में क्या आ रहा है कि बीसी का जो राइट बाइसेक्टर होगा, बीसी का राइट बाइसेक्टर निकालना बहुत आसान है, है ना, y equal to x, symmetric है तो y इक्वल टू एक्स। तो मैं बोल रहा हूं कि जो a होगा वो y इक्वल टू एक्स पे होगा, और ये कह रहा है x पे भी होगा, यानी दोनों की बात सत्य है, तो यानी कि ये दोनों के इंटरसेक्शन से ही आएगा, a इस पे भी इस पे भी, ये दोनों के इंटरसेक्शन में, तो y को x रखोगे तो मुझे लग रहा है कि minus two comma minus two यहां पे a है। अब इसका एरिया पूछ रहा है, तो भाई मेरे पता है ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ही है, तो ये लेंथ हो गया p आपका, है ना, ये इक्विलेटरल बना देता हूं, किसी को दिक्कत है तो ये p हो गया हमारा, तो p कितना हो जाएगा, root under four root under four that is root under eight, ये आ गया। तो एरिया क्या हो जाएगा, p square upon root three, मतलब eight upon root three, this is the area. तो मेरे ख्याल से इसका आंसर सीधा सीधा क्या आ जाएगा, सी, और नहीं तो फिर कंपोनेंट वाइज निकाल निकाल के कर सकते थे, है ना। तो मेरे ख्याल से क्लियर है बात, आसान है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Let the equation of two adjacent sides of a parallelogram be this and this, if the equation of one of the diagonal is this, तो भाई अगर दो एडजेसेंट साइड्स है तो एक वर्टेक्स तो मिल ही जाएगा इसको सॉल्व करने के लिए, तो पहले या तो उसको सॉल्व कर लीजिए। One of the line is this and the other line is five x plus four y equal to twenty three. तो आई होप uh, इसको चार से मल्टीप्लाई करके और इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके ऐड कर दे, तो एट एक्स और पंद्रह, तो ये ट्वेंटी थ्री एक्स हो जाएगा, minus twelve y plus twelve y सन्नाटा हो जाएगा, है ना। इन दोनों में चाहो तो तेईस बाहर निकाल लो, इधर आ जाएगा minus four plus three that is minus one, यानी एक्स की वैल्यू माइनस वन आ रही है गाइस, और एक्स अगर माइनस वन आ रहा है तो ये हो जाएगा माइनस टू, इसमें रख देते हैं माइनस वन आ रहा है ना, हाँ, तो माइनस फाइव, तेईस पांच अट्ठाईस, तो y की वैल्यू आ रही है सेवन।
तो डायगोनल एसी की इक्वेशन दी है, the equation of one of the diagonal AC is given. तो देख लो ये पॉइंट इसको सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो माइनस थ्री और उनचास, तो मुझे नहीं लगता इसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो ये क्लियर हो गया कि जो पैरेललोग्राम बनने वाला है मेरा, है ना। तो अगर मैं इसको ए बी और सी और डी कहता हूं तो ए सी जो डायगोनल है वो ये है, और इसकी इक्वेशन है ए सी डायगोनल की कितनी है बच्चों, three x plus seven y, अच्छा इसमें फिर ट्वेंटी थ्री है लास्ट में, ओके ये। और हम लोग को पता चल गया कि दो एडजेसेंट साइड में आ, ये दोनों नहीं हो सकते क्योंकि फिर इसका इंटरसेक्शन ए हो जाएगा जो उसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो एक लाइन चाहो तो आप ये मान लो two x minus three y adjacent ही लेना है ना, और five x plus four y equal to twenty three, ये दोनों। And this gives me this point minus one comma seven, minus one comma seven, ये पॉइंट मेरे को तो मिल जाएगा, है ना। अब मुझे क्या चाहिए भाई, and the distance of A, यानी ए पॉइंट निकालना पड़ेगा। ए पॉइंट निकालने के लिए फिर इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए, है ना। आ, इन दोनों को सॉल्व करना भी थोड़ा सा मेरा काम हो सकता है, बट देख लीजिए। इसको चाहो तो आप टू से मल्टीप्लाई कर दो और इसको थ्री से, और फिर सब्ट्रैक्ट कर देते हो। सिक्स एक्स सिक्स एक्स साफ, फोर्टीन वाई और nine y, twenty three y, और फिर से ट्वेंटी थ्री बाहर निकाल लीजिए, और two minus three is going to be two minus three है ना, घटा रहे हैं जोड़ रहे हैं, साफ प्लस, हाँ तो जुड़ जाएगा फाइव, यानी y की वैल्यू उसकी फाइव आ रही है। Y अगर फाइव आ रहा है तो ये मेरे ख्याल से पंद्रह हो जाएगा, तो माइनस आठ तो माइनस फोर आ रहा है शायद ये। और एक बार और चेक कर लेते हैं, माइनस बारह और प्लस पैंतीस is going to be तेईस, ठीक है ये भी ठीक है। तो मुझे लगता है कि देखो and the distance of A from the diagonal D, तो मतलब हमें इस डायगोनल की इक्वेशन लिखनी पड़ेगी बॉस, इसकी इक्वेशन लिखनी पड़ेगी। और मुझे लगता है कि ये पॉइंट हम निकाल सकते हैं क्योंकि हमें पता है पैरेललोग्राम के जो डायगोनल्स होते हैं दे बाइसेक्ट ईच अदर, तो अगर ये पॉइंट निकल जाए तो मेरा काम हो जाएगा फिर से। तो फिर से इस पॉइंट को निकालने के लिए चलते हैं, इसको अब पांच से मल्टीप्लाई करते हैं और इसको तीन से और फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे, है ना। तो पंद्रह एक्स पंद्रह एक्स साफ, पैंतीस में से बारह गया, फिर से तेईस वाई, <laughs> बहुत सही डेटा सेट किया है इन्होंने, और फाइव माइनस थ्री मतलब फोर्टी सिक्स, तो वाई की वैल्यू मुझे लगता है टू आ रही है, और वाई अगर टू आ रहा है तो फोर्टीन नाइन है ना, हाँ तो थ्री आ रहा है शायद, थ्री कॉमा टू, चेक कर लो एक बार आप, इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है, पंद्रह और आठ तेईस, ठीक है। तो यानी इसका जो मिड पॉइंट है गाइस ये बन जाएगा three minus four minus one by two seven by two. मेरे ख्याल से फॉर्मेलिटी रह गई, अब आपके लिए छोड़ देता हूँ काम, है ना, थोड़ा सा कर लीजिएगा। ये पॉइंट पता है आपको, राइट, और ये पॉइंट पता है, तो इसको इसके थ्रू एक लाइन लिख लीजिए और इससे फिर उसका डिस्टेंस निकालना है ना। तो बस सिंपल अब काम करना है कि आपको इस लाइन को लिखने के बाद इससे डिस्टेंस निकाल लीजिएगा and that will give you the answer, right. और कोई ज्योमेट्रिकल बात तो कर नहीं सकते ना इसमें, क्योंकि रोम्बस वोम्बस तो है नहीं जो हम कुछ जुगाड़ पानी कर लें, ठीक है, ऐसे ही निकालना पड़ेगा आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगर दो पैरेलल लाइंस के बीच का डिस्टेंस चाहिए, a x plus b y plus c one equal to zero and this, ध्यान रखना इस फॉर्मूले को लगाई लगाने से पहले x और y के जो कोएफिशिएंट होने चाहिए दोनों में बिल्कुल सेम होने चाहिए। जैसे a x plus b y plus c one equal to zero और दूसरा अपने आप क्या है a x plus b y plus c two equal to zero, तो इसके बीच का जो डिस्टेंस आएगा गाइस वो कितना आएगा, c one minus c two upon root under a square plus b square. मेरे ख्याल सिंपल सी बात है। कभी अगर कोई कहे कि पैरेललोग्राम रोम्बस बन जाए तो हमें सिंपल सा काम करना है। जैसे मान लीजिए पैरेललोग्राम है, देख लीजिए पैरेलल लाइन है और ये भी, तो पैरेललोग्राम रोम्बस कब बनेगा, जब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस सेम हो जाए, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस और इन दोनों के बीच का, इन दोनों के बीच का distance c one minus c two, c two upon root under a one square plus b one square, और फिर इधर से कितना आएगा d one minus d two upon root under a two square plus b two square. तो कभी इस चीज का इस्तेमाल करना पड़ जाए तो चूकिएगा मत, बस ये है ना। रिफ्लेक्शन की बात कर लेते हैं तो रिफ्लेक्शन के बाद बिल्कुल आसान है कि अगर कोई पॉइंट x कॉमा वाई है, है ना, इसका y इक्वल टू एक्स में रिफ्लेक्शन निकालते हैं तो y कॉमा एक्स हो जाता है, यानी अल्फा बीटा का रिफ्लेक्शन क्या हो जाता है, beta comma alpha. X comma y का रिफ्लेक्शन अगर आप ओरिजिन में निकालिएगा तो minus x comma minus y, अगर आप एक्स एक्सिस में निकालिएगा एक्स कॉमा वाई का reflection that is x comma minus y, y axis में निकालिएगा तो कितना हो जाएगा माइनस एक्स कॉमा वाई। तो हम लोग बोलें कि इस तरीके से ये पॉइंट्स लिखे हुए हैं ना, तो y इक्वल टू एक्स वाला भी ध्यान रखिएगा, बहुत यूज होता है। अच्छा, कोई आर्बिट्री लाइन के अबाउट हम रिफ्लेक्शन ले रहे हैं, मान लो ये लाइन है एक्स वन आ गया, तो हम लोग रिफ्लेक्शन पॉइंट को अगर एक्स टू वाई टू कहते हैं ना, एक्स टू वाई टू कहते हैं, right, x two y two, x one y one के रिफ्लेक्शन को x two y two in this line, तो सिंपल याद रखते हैं x two minus x one, देखिएगा x two minus x one upon a, y two minus y one upon b, x two minus x one upon a, y two minus y one upon b equal to minus two times, और एक्स वन वाई वन आपको पता है तो a x one plus b y one plus c, normal classes में इसका प्रूफ देता हूं, बट अभी हमारे पास इतना समय नहीं है, तो minus two into a x one plus b y one plus c upon a square plus b square. कभी कभी ये होता है कि हमें ये फुट ऑफ द परपेंडिकुलर चाहिए होता है, तो हम इमेज के लिए ऐसे ध्यान रखें कि यहाँ माइनस टू रहेगा और फुट ऑफ द परपेंडिकुलर के लिए टू नहीं रहेगा, मतलब सिंपल इतना रहेगा। तो कभी भी ऐसा हो कि foot of the perpendicular directly निकालना हो तो बस इस टू वाले पार्ट को ड्रॉप करके आप बिल्कुल वैसे ही लिखिएगा। देखिए ना यहाँ पे लिखा हुआ x three minus x one, y three minus y one, जो भी है ए अपॉन बी, और minus a x one plus b y one plus c upon a square plus b square. तो this is very basic way to find the foot of the perpendicular. ठीक है, आगे हम सवालों पे आ जाते हैं।
ठीक है guys, a light ray is emitting, uh, sorry, emits, uh, from the origin making angle 30 degree with the positive x axis. तो फिर x plus y equal to 1 से ये टकरा रहा है। ये बच्चों x plus y equal to 1 वाली लाइन, और यहां से शायद इधर से निकल रहा है और 30 डिग्री पे जाके इधर टक्कर मार के आ रहा है। तो भाई ये 45 है और ये, आ, ये 45 है क्योंकि माइनस वन स्लोप 135 इधर होगा, ये 45 तो 75 105 डिग्री आएगा। और यहाँ पे अगर ये रिफ्लेक्ट हो रहा है तो यहाँ एक वो आएगा परपेंडिकुलर टू दिस लाइन, है ना, परपेंडिकुलर टू दिस लाइन ऐसा कुछ बनेगा। Is this perpendicular? Yes. और अगर ये परपेंडिकुलर है तो अब इसके बाद ये रिफ्लेक्ट होके इधर, ओ नो, अगर ये परपेंडिकुलर हो गया है तो ये रिफ्लेक्ट होके इधर से बन जाएगा, है ना, ऐसा। तो यही कह रहा है कि light ray emits from the origin making an angle 30 degree with the positive x axis, है ना। After getting reflected by the line x plus y equal to 1, इससे टकरा के this ray intersect x axis at Q, Q पे कट रहा है, है ना। देन एब्सिसा ऑफ क्यू, मतलब क्यू का एक्स कोऑर्डिनेट हमें बेसिकली बतलाना है, क्यू का एक्स कोऑर्डिनेट हमें बतलाना है। तो क्या कर सकते हैं गाइस, एक तो बिल्कुल सिंपल आइडिया लग रहा है कि लाइंस की इक्वेशन लिख के फटाफट से सॉल्व कर लें क्योंकि बहुत बेसिक बेसिक्स है। इसका tan 30 है, tan 30 is one by root three, तो इस लाइन का इक्वेशन हो गया y equal to x by root three. ये पॉइंट निकालना आसान है क्योंकि y equal to x by root three रख देंगे तो x कोऑर्डिनेट आ जाएगा root three comma root three plus one, आप निकाल के देख लो, और y कोऑर्डिनेट आ जाएगा one upon root three plus one, शायद ऐसा। और अब हम अगर इस लाइन की इक्वेशन को लिख रहे हैं तो ये देखो 30 है, तो कैसे हम इस एंगल को निकालें। हम्म, चलिए एक काम करते हैं, ये वाला एंगल पहले निकाल लेते हैं। तो बच्चों इधर से ये 90 डिग्री हो गया और ये अभी 105 निकाला था तो ये 15 डिग्री है। अगर ये 15 है तो ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन 15 डिग्री, तो 30 हो गया। तो ये वाला एंगल तो हमारा आ जाएगा, 90 में से 15 गया 75, और ये 45 है ही, तो 75 5 80 40 120, ये 60 आ जाएगा। तो यानी हम लोग बेसिक <laughs> सेंस से निकाल सकते हैं कि इसका स्लोप tan 60 हो जाएगा। तो इस लाइन की इक्वेशन हो जाएगी y minus one upon root three plus one, और root three is the slope now, x minus root three upon root three plus one.
तो गाइज हमने शायद y को जीरो लेना है, है ना, तो ये पॉइंट निकलेगा, ठीक है। तो इसको इधर डिवाइड कर लो तो x की वैल्यू आ जाएगी root three upon root three plus one और plus one upon root three into root three plus one. तो मुझे लग रहा है कि root three plus one is common now, है ना, रूट थ्री के साथ ही लिख लो उसको, ज़्यादा बेहतर है। और थ्री प्लस वन शायद फोर, ऐसा कुछ आना चाहिए शायद, कुछ लफड़ा हो गया लगता है। Okay, there is some some लफड़ा। अच्छा यहाँ माइनस होगा, नो नो, ठीक है, यहाँ टू आएगा शायद, अब ठीक है, अभी भी ठीक नहीं है, हाँ ठीक है, two upon three plus root three, ये माइनस आएगा ऑफकोर्स क्योंकि यहाँ एक माइनस साइन है, इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से two upon three plus root three, आप चेक कर लीजिएगा, है ना, कैलकुलेशन कुछ गड़बड़ हो तो बता दीजिएगा। ओके, ये भी बहुत सिंपल सी बात है। आ, अगर कोई एक पैरेललोग्राम है और उसका एरिया आपको डायरेक्ट लिखना है ना, ध्यान से देख लीजिए। सबसे पहले इसमें ध्यान रखिएगा ना, अगर ऐसा कोई सवाल आ जाए, नहीं तो ऐसा नॉर्मली बहुत लेंथी हो जाएगा, but it is a very short trick अगर आप इससे एरिया निकालते हो। आ, ये सब प्रूव करे जाते हैं नॉर्मल क्लासेस में, बट अभी तो नहीं कर सकते। आ, सबसे पहला काम होगा कि y equal to m x plus c के फॉर्मेट में लाइन लिख लीजिएगा, है ना। बहुत बार बच्चे ये गलती करते हैं कि mx प्लस सी में नहीं लिखते हैं। अगर आप में से भी किसी बच्चे ने गलत किया हो ऐसा कुछ फॉर्मूला लगाने से पहले, पहली बात जानते थे या नहीं जानते थे वो बता दीजिएगा, और लेकिन अगर गलत किया हो तो जरूर बता दीजिएगा, है ना, कि सर मैंने इसको स्लो फॉर्म में नहीं बदला था जिसकी वजह से गलती हो गई, या मुझे आज तक पता नहीं था कि ये गलत कैसे हो जाता है ना। तो आप इस चीज का ध्यान रखिएगा कि y equal to m x plus c के फॉर्म में सारी लाइन्स होनी चाहिए, है ना। और ऑफकोर्स पैरेललोग्राम है, स्लोप्स आर आमने सामने लगा पैरेलल है, तो आप बस इसको ऐसे याद रखिएगा, c one minus c two, d one minus d two और m one minus m two, है ना, c one minus c two into d one minus d two upon m one minus m two. इसके उपयोग से ये प्रूफ हो जाता है ना, बहुत बड़ी बात नहीं है। कंडीशन ऑफ कंकरेंसी तीन लाइन से a one x plus b one y plus c one equal to zero, a two x plus b two y plus c two equal to zero and a three x plus b three y plus c three equal to zero. What is the condition of concurrency? This condition a one b one c one, a two b two c two and a three b three c three का डिटर्मिनेंट दैट शुड बी जीरो। ये होता है। कोई बोले कि सर वाइस वर्सा ट्रू है क्या, कि अगर ये जीरो है तो तीनों लाइंस कंकरेंट होंगी? तो no, converse is not true, क्योंकि ऐसा हो सकता है, है ना, कि दो या तीन तीनों लाइन अगर पैरेलल भी हो मान लीजिए, तब भी ये डेल्टा डिटर्मिनेंट जीरो है, लेकिन वो तीनों लाइंस कंकरेंट नहीं है, क्योंकि ऑफकोर्स पैरेलल लाइन का कोई इंटरसेक्शन नहीं मिलता है, है ना। तो मेरे ख्याल से क्लियर है कि अगर ये कंकरेंट है तो ये कंडीशन ट्रू है, but converse is not true, है ना। Family of straight line basic चीज है कि अगर दो लाइंस दी हुई हैं a one x plus b one y plus c one equal to zero and a two x plus b two y plus c two equal to zero, तो this is how you write L one plus lambda L two equal to zero, है ना, L one plus lambda L two equal to zero. इसी इस तरीके से हम फैमिली ऑफ लाइंस को लिख सकते हैं ना। दूसरी तरीके से भी लिख सकते हैं, जैसे मान लो कि इन दोनों का इंटरसेक्शन है, कुछ निकाल लिया आपने इंटरसेक्शन अल्फा बीटा, तो this is how you you can also write कि y minus beta equal to m into x minus alpha, क्योंकि अल्फा बीटा नोन है आपको, m वेरिएबल हो जाए और m के चेंज से आपको डिफरेंट डिफरेंट लाइंस आ जाएंगे, है ना। तो this is also a way in which हम लोग लिखते हैं ना। नेक्स्ट चीज है equation of bisector of lines, है ना। तो a one x plus b one y plus c one upon this, अगर दो लाइंस हैं ये और ये, और इसका हमें क्या लिखना है, बाइसेक्टर, एंगल बाइसेक्टर। तो एंगल बाइसेक्टर वाली लाइंस कैसे लिखते हैं, this upon root under a one square plus b one square, कैसे आता है, वही परपेंडिकुलर डिस्टेंसेस बराबर करके, है ना। बाइसेक्टर पे कोई एक पॉइंट लेकर परपेंडिकुलर डिस्टेंसेस बराबर कर दे, equal to plus minus this. कभी कभी इसमें आता है एक्यूट एंगल और ऑब्ट्यूज एंगल के बाइसेक्टर्स को आइडेंटिफाई करना। तो इसके लिए सबसे पहले यहां से आप a one a two plus b one b two निकाल लीजिए। अगर a one a two plus b one b two, देखना ए वन ए टू और plus b one b two निकाल लीजिए। अगर a one a two plus b one b two positive आ जाए तो ये जो प्लस साइन वाला है, है ना, वो बाइसेक्टर ऑफ ऑब्ट्यूज एंगल होगा और माइनस वाला एक्यूट ऑब्वियसली, है ना। अगर ये नेगेटिव हो जाए तो माइनस वाला ऑब्ट्यूज एंगल का बाइसेक्टर होगा। तो सिर्फ आप बस इतना ध्यान रखिएगा कि ये पॉजिटिव है तो प्लस वाला is the bisector of obtuse angle, और अगर ये नेगेटिव है तो माइनस वाला is the bisector of obtuse angle, और जो बच जाएगा ऑटोमेटिकली किसका हो जाएगा, एक्यूट का बाइसेक्टर हो जाएगा, है ना। इस सवाल पे आते हैं, इस सवाल पे आते हैं। सवाल क्या कहता है कि there is this line and the angular bisector of this and this. तो दो लाइंस का एंगुलर बाइसेक्टर है ये, जैसे ये दो लाइंस हैं और इसका बच्चों हमारे को एंगल बाइसेक्टर दिया हुआ है ये ऐसे, है ना, this is the angle bisector. एक लाइन है आपकी x minus y plus one equal to zero और दूसरी लाइन है alpha x plus beta y plus seventeen equal to zero, है ना, और इसका बाइसेक्टर दिया हुआ है three y minus two x equal to three, ऐसा कुछ। This is one of the bisector ऐसा दिया हुआ है ना। अब बोला क्या कि हमें अल्फा बीटा की वैल्यू निकालकर ये एक्सप्रेशन का वैल्यू निकालना पड़ेगा। अब कोई सोचे कि सर मैं इसका इसका बाइसेक्टर लिखकर इसके साथ कंपेयर करूंगा तो बहुत लंबा खेल हो जाएगा, है ना, बहुत लंबा खेल हो जाएगा। तो हम इसमें क्या बोल सकते हैं भाई कि हम इस पॉइंट को तो निकाल ही सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं गुरुजी, बहुत ईजिली है, इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए। तो जैसे इसको थ्री से मल्टीप्लाई करके जोड़ लीजिए तो three x minus two x is x equal to zero आ गया सीधा, थ्री इक्वल टू थ्री कट गया, हाँ तो एक्स जीरो आ जाएगा और वाई वन आ जाएगा। मतलब ये पॉइंट है शायद जीरो कॉमा वन, आप एक बार चेक भी कर लीजिए, जीरो कॉमा वन रखिएगा, ठीक है, जीरो कॉमा वन ठीक है। तो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जीरो वन आ गया, जीरो वन के थ्रू ये भी पास करेगा भाई। तो एक्स को जीरो रखोगे तो beta equal to minus seventeen आ गया, यानी इस लाइन की इक्वेशन होगी alpha x minus seventeen y plus seventeen equal to zero. आपको बोले सर अब लिख लेते हैं, तो अभी भी छोड़ते हैं, अब कुछ और तरीका सोचते हैं। एक चीज समझिएगा, इसके ऊपर जितने भी पॉइंट्स होंगे ना, इसके ऊपर जितने भी पॉइंट्स होंगे, देखना ये बहुत सिमेट्रिकल डायग्राम है, दिस इज हाईली सिमेट्रिकल। एक तरीका ये हो सकता है कि इसके ऊपर एक रैंडम पॉइंट लेके दोनों का परपेंडिकुलर डिस्टेंस बराबर कर लीजिए, बट वो फिर से ठीक ठाक समय तो लगे, मतलब ठीक ठाक नहीं, मतलब निकल जाएगा, आसानी से निकल जाएगा, ऐसा कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि बीटा तो हमने निकाल ही लिया ना। तो एक हो सकता है कि जैसे इसके ऊपर एक कोई रैंडमली पॉइंट ले लीजिए ना, जैसे मान लीजिए हमने इसके ऊपर एक पॉइंट ले लिया कि x की वैल्यू जैसे वन रख दी, x जीरो तो नहीं रखेंगे, उधर ये वाला पॉइंट आ जाएगा नहीं तो, है ना, एक्स वाई जीरो रख सकते हैं ना, हाँ तो वाई जीरो रख दो तो three by two comma zero. अब three comma two, three by two comma zero से आप इसका डिस्टेंस बराबर कर लीजिए, जैसे इससे इसका डिस्टेंस जाएगा three by two plus one का mod upon root two and three by two comma zero से निकालेगा तो three alpha by two plus seventeen, है ना, और अपॉन में कितना आएगा root under alpha square plus two eighty nine, ऐसा कुछ आ रहा है, सेवनटीन का स्क्वायर। अब ये three by two plus one कितना हो जाएगा, फाइव बाई टू हो जाएगा ना, तो मुझे लगता है दोनों साइड स्क्वायर तो करना पड़ेगा गुरु। तो फाइव बाई टू का स्क्वायर मतलब हो जाएगा पच्चीस बटा आठ into alpha square plus two eighty nine and that is equal to शायद nine alpha square by four plus two eighty nine और प्लस सत्रह तिया इक्यावन अल्फा। इसके बाद आप अल्फा को सॉल्व करके निकाल सकते हो। एक तो ये तरीका है ना, प्यार से निकाल लो, आ, थोड़ा सा भारी <laughs> भरकम काम लग रहा है आ, लेकिन ठीक है। पच्चीस अल्फा स्क्वायर उधर टू से मल्टीप्लाई होगा तो एटीन अल्फा स्क्वायर, तो सेवन अल्फा सॉरी हाँ सेवन अल्फा स्क्वायर, फिर माइनस फिफ्टी वन अल्फा और फिर जो भी आपका आएगा ना टू एट्टी नाइन कॉमन लेके सत्रह बटा आठ, है ना, तो निकाल लीजिए सॉल्व करके। दूसरा एक तरीका हम सोच सकते हैं कि इसके ऊपर कोई एक पॉइंट ले लीजिए, जैसे इसके ऊपर हम एक पॉइंट ले सकते हैं, अगर हम इसमें y को जीरो करें तो माइनस वन कॉमा जीरो, तो माइनस वन कॉमा जीरो का अगर मैं इस लाइन में रिफ्लेक्शन लिख दूं तो ऑब्वियस सी बात है कि आप देख सकते हो, समझ सकते हो कि जैसे मैंने मान लो कि इस लाइन को मिटा दिया थोड़ी देर के लिए, आप ऐसा समझना, इस लाइन को मैंने मिटा दिया और इसके ऊपर जितने पॉइंट्स हैं, ध्यान से सुनना है ना, इस लाइन को मिटा दिया है ही नहीं ये लाइन, और इसके ऊपर जितने पॉइंट्स हैं उसका अगर मैं इस पर रिफ्लेक्शन लूं तो जो भी रिफ्लेक्शन के बाद मिलेगा वो ऐसी एक लाइन मिलेगी। आप सोचो ना, इसको हटा देते हैं और इसके ऊपर जितने ही पॉइंट्स हैं उन सबका रिफ्लेक्शन इसमें लेंगे तो बिल्कुल सिमेट्रिकल डायग्राम नहीं बनेगा एकदम इस तरह का। तो यानी कि माइनस वन कॉमा जीरो का भी रिफ्लेक्शन कहीं ना कहीं इस लाइन पे आएगा, इन दिस लाइन. तो मैं माइनस वन कॉमा जीरो का रिफ्लेक्शन लिख लेता हूं in this line, two x minus three y plus three equal to zero में रिफ्लेक्शन लिख रहे हैं ना, रिफ्लेक्शन का फॉर्मूला भी बतलाया ही मैंने। तो मैं कैसे लिखूंगा, x two माइनस वन तो प्लस वन हो जाएगा upon two y two minus zero upon minus three equal to minus two times, है ना, minus two times a x one तो minus two zero plus three और अपॉन दो दूनी चार नौ चार तेरह। तो मुझे लग रहा है कि x two plus one equal to, है ना, चार आ sorry sorry three minus two one minus four by thirteen. तो एक्स टू की वैल्यू आ रही है, मुझे लग रहा है माइनस सेवनटीन बाई थर्टीन, है ना, चेक कर लेना। और वाई टू की वैल्यू कितनी आ रही है भाई, सिक्स बाई थर्टीन, ऐसा आ रहा है, ऐसा। अब ये इस वाले पे लाई करेगा, है ना, तो अल्फा इंटू एक्स मतलब ये पॉइंट इसको लाई करेगा तो minus seventeen alpha by thirteen और इधर आएगा माइनस सेवनटीन वाई मतलब six by thirteen plus seventeen. तो पहले तो एक सत्रह का खतरा जो है वो खत्म हो गया, है ना, इसमें देखो बहुत प्यार से निकल गया। और उधर alpha by thirteen equal to कितना आ जाएगा भाई, यहां वन बचा है ना, तो तेरह में छह सात, पता नहीं सही या गलत भगवान जाने, अल्फा की वैल्यू शायद सात आनी चाहिए, देख लेना। तो यानी कि हम लोग बोल सकते हैं क्या कि ये 289 प्लस 49 और माइनस सेवन और प्लस सत्रह, सत्रह में सात गया दस, ऐसा कुछ आएगा। तो नौ नौ सॉरी नौ नौ अठारह एक दो चार दो छः थ्री फोर्टी एट टाइप का आ जाना चाहिए ना, देख लेना एक बार। तो कैलकुलेशन चेक कर लेना, कुछ एरर हो गया हो तो भाई आप संभाल लेना यार, है ना। ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एक्सेस की बात करें तो मेरे ख्याल से ये आपको आता ही होगा कि अगर हम जीरो जीरो से ए कॉमा बी में शिफ्ट कर देते हैं और नए वाले को कैपिटल एक्स वाई और पुराने वाले को स्मॉल एक्स वाई लेंगे तो दिस इज द रिजल्ट, है ना। तो मेरे ख्याल से ये आता होगा, बाकी नहीं तो देख लीजिएगा एक बार, सिंपल शिफ्टिंग है। पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस, है ना, इस पर ऐसे तो ज्यादातर सवाल नहीं आते हैं ना, कम ही सवाल दिखे हैं मेरे को तो, है ना, दो हजार तेईस में खासकर। बाकी आप स्ट्रेट लाइन संकल्प पीवाईक्यू सीरीज में कर लीजिएगा जरूर से, आ, तो वहां से आपका कवर हो जाएगा अगर कुछ और सवाल अगर पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन के आए हैं तो। सिंपल सिंपल सी बात कर लेते हैं जो भी इस पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में है ना, सिर्फ थ्योरी के रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से, कि अगर कोई होमोजेनियस इक्वेशन है तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, pair of straight lines passing through origin. अगर उन दोनों लाइंस को अगर मैं ऐसे सोचूं कि एक लाइन है y equal to m one x और एक लाइन है y equal to m two x, इसमें जो छिपी हुई दो लाइंस हैं, तो इसमें जो स्लोप्स का सम होगा m one plus m two that is minus two h by b, और जो प्रोडक्ट ऑफ स्लोप्स होगा that is going to be a by b, है ना। कैसे निकलता है सर ये sum of slopes product of slopes? तो कुछ नहीं, एक्स स्क्वायर से डिवाइड करके आप जो इक्वेशन बनाइएगा ना, तो ये y बाई एक्स की इक्वेशन है। तो अगर y बाई एक्स की इक्वेशन है तो y बाई एक्स ही तो m one m two है, देखो ना y equal to m one x है तो y बाई एक्स ही तो m1 है और y बाई एक्स ही तो m2 है, तो ऐसा करके मिलेगा।
और इसी के स्लोप्स m1 m2 होंगे। तो आप देख सकते हैं सम ऑफ द रूट्स क्या हो जाएगा, m1 plus m2 is minus two h by b, और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स क्या हो जाएगा, a बाई बी, इस तरीके से, है ना। अगर कोई बोले कि n डिग्री का होमोजेनस इक्वेशन, होमोजेनस इक्वेशन मैंने फंक्शन में बतला रखा है आपको, है ना, तो देख लीजिएगा शंखनाद। तो होमोजेनस इक्वेशन अगर n डिग्री का है तो n स्ट्रेट लाइंस होंगी पासिंग थ्रू ओरिजिन, ठीक है। आ, अगर theta is the angle between इन दोनों लाइंस में जो ना a x square plus two h x y plus b y square equal to zero में जो दो लाइंस हैं उनके बीच का एंगल अगर थीटा है तो tan थीटा क्या आता है, two times root under h square minus a b upon a plus b. याद रखना पड़ेगा, अगर अप्लाई हो रहा हो तो आपको लगाना पड़ जाएगा, है ना, और नहीं तो फिर क्या करना पड़ेगा, बेसिक से निकालना पड़ेगा कि पहले लाइन सेपरेट कीजिए यहां से by dividing it by x square, quadratic बन गया ना वाई बाई एक्स में, एम मान लीजिए इसको, और क्वाड्रेटिक को सॉल्व कीजिए तो फिर दोनों रूट्स आएंगे स्लोप, और फिर वहां से आप इसको बना सकते हो। और ये फॉर्मूला बेसिकली वहीं से आता है ना, तो आप इस चीज का ध्यान रख लीजिएगा। अच्छा, दोनों लाइन अगर परपेंडिकुलर हैं तो a प्लस बी की वैल्यू जीरो, थीटा 90 डिग्री, तो यानी नॉट डिफाइंड, तो यानी a प्लस बी को क्या होना पड़ेगा, जीरो होना पड़ेगा। A प्लस बी क्या है, coefficient of x square and coefficient of y square. देखो एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट, मतलब अगर कोई ऐसा इक्वेशन लिखा हुआ है ना x square minus thirteen x y minus y square equal to zero, तो खट से हम बोल सकते हैं देख के ही कि एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कोएफिशिएंट का सम जीरो है, मतलब ये जो दो लाइंस होंगी वो आपस में कैसी होंगी, परपेंडिकुलर्स होंगी, है ना। कोई बोले कि सर लाइंस इनमें रियल और डिस्टिंक्ट कब होंगी, तो h square greater than a b होना चाहिए। इमेजिनरी लाइंस कब होंगी, जब h square less than a b होगा। ये डिस्क्रिमिनेंट में कन्वर्ट हो जाता है। आप जैसे यहाँ पे इसका डी लिखिएगा ना, डी, तो डी देखिएगा इसका तो आ जाएगा four h square minus four a b, है ना, तो ये आ जाएगा h square minus a b. तो आप देख सकते हैं कि डिस्क्रिमिनेंट अगर पॉजिटिव है तो दो डिस्टिंक्ट लाइंस आएंगे, क्योंकि m one m two real हो जाएगा, है ना, डिस्टिंक्ट हो जाएगा। H square minus a b zero हो जाएगा तो दोनों लाइंस सेम हो जाएंगी, है ना, क्योंकि जीरो जीरो से पास कर रही है तो सेम हो जाएंगी, और नेगेटिव हुआ तो दोनों लाइंस इमेजिनरी हो जाएंगी। तो वही कह रहा है ना। और equally inclined is h equal to zero. Equally inclined के लिए भी बतलाया था कि m one plus m two zero होना चाहिए, अभी थोड़ी देर पहले बतलाया था ना स्ट्रेट लाइन में कि m one plus m two zero होना चाहिए। m one plus m two है क्या, ये minus two h by b. तो अगर m one plus m two minus two h by b है और ये जीरो हो जाए, एच जीरो हो जाए, तो फिर हम सीधा सीधा क्या बोल सकते हैं, दोनों line equally inclined to the क्या हो जाएगा, एक्सिस, है ना। अच्छा, एक ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अगर ये जो दोनों लाइंस हैं इसमें, अगर इसका कोई पूछता है कि व्हाट इज द बाइसेक्टर, तो हम सिंपल याद रखेंगे x square minus y square upon a minus b और एक्स वाई अपॉन एच। तो ये क्या है, the equation of the straight line bisecting the angle between the straight lines. इसमें जो दो लाइंस है ना, y equal to m one x, y equal to m two x, उसके बाइसेक्टर की कंबाइंड इक्वेशन है ये, उसके बाइसेक्टर की कंबाइंड इक्वेशन है x square minus y square upon a minus b equal to x y upon h. इस पे एक सवाल आया हुआ है ना, इसको कर लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं।
आ, ये पहले तो बतला रहा है कि इन दोनों लाइंस का कंबाइंड इक्वेशन कैसे लिखते हैं, वेरी ऑब्वियस है ना। उसके बाद बोला है कि ये घबराने के लिए the equation of the angle bisector of the lines between this, तो डायरेक्ट फॉर्मूला है, डायरेक्ट फॉर्मूला है कि x square minus y square upon a minus b, a minus b मतलब पांच, टू माइनस माइनस थ्री पांच, और एक्स वाई अपॉन एच, तो वन मत लिख दीजिएगा, टू एच एक्स वाई होता है तो टू एच वन है तो एच की वैल्यू हाफ होगी, हाफ होगी मतलब टू एक्स वाई हो गया, मतलब x square minus y square equal to ten x y, यानी x square minus y square minus ten x y equal to क्या हो जाएगा भैया, जीरो के बराबर हो जाएगा, राइट। मेरे ख्याल से क्लियर। अब general equation of two degree in x and y है, तो अगर कोई बोले कि सर ये general equation of two degree in x and y दो लाइंस कब रिजॉल्व होगा, दो लाइंस कब रिप्रेजेंट करेंगी, या it can be resolve into two linear factors, तो this should be the condition a b c plus two f g h minus a f square minus b g square minus c h square equal to zero. Determinant form में ऐसे लिखते हैं और पढ़ते वैसे ही है, a handsome guy having beautiful friend goes for college cinema, देख लेना जो भी है <laughs> बाकी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो handsome guy having beautiful friend goes for cinema, ठीक है ना। The angle theta between the two lines, मतलब अगर ये लाइंस रिप्रेजेंट कर रही हैं तो इसके बीच का एंगल क्या होगा, वही same formula, two times root under h square minus a b upon a plus b. अब बोलोगे सर ऐसा क्यों, क्योंकि इसमें अगर ये लाइंस रिप्रेजेंट कर रही है ना, क्योंकि ये सर्कल भी रिप्रेजेंट कर सकती हैं, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन भी रिप्रेजेंट कर सकती हैं, एलिप्स, हाइपरबोला सब रिप्रेजेंट कर सकती हैं, लेकिन अगर ये pair of straight line represent करती हैं तो इनमें जो दो लाइंस हैं और जो आपने x square plus two h x y plus b y square equal to zero में जो दो लाइंस देखी थी, तो वो दोनों लाइंस आपस में पैरेलल होती है, इसलिए एंगल सेम फॉर्मूले से आता है, two times root under h square minus a b upon a plus b से, है ना। कभी कभी ये आता है कि सर वो अगर मान लीजिए ये pair of straight line represent करते हैं तो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे निकालें, तो एक तो तरीका है कि सर सेपरेट करके सॉल्व कर लेंगे, बढ़िया है ना, बहुत बढ़िया। दूसरा तरीका होता है कि आप इसको पार्शियल डेरिवेटिव के थ्रू कीजिए। क्या कीजिए, इसको पार्शियली डिफरेंशिएट कीजिए with respect to x and इसको पार्शियली डिफरेंशिएट कीजिए विथ रिस्पेक्ट टू वाई। पहले विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, फिर विथ रिस्पेक्ट टू वाई, है ना। जब विथ रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं तो वाई को कांस्टेंट ट्रीट करेंगे और विथ रिस्पेक्ट टू वाई कर रहे हैं तो एक्स को कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। और जब ये डिफरेंशिएट करने के बाद जो दो इक्वेशन आएंगी पार्शियली, उसको सॉल्व कीजिएगा, वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन देगा। कोई पूछे सर वो जो दो आएंगे वो क्या बेसिकली लाइंस होंगी? नहीं भैया, भाई लाइंस तो होंगी लेकिन वो दोनों लाइंस नहीं होंगी जो उसमें छिपी है ना। आ, उसके बारे में भी बात हो सकती है लेकिन ठीक है रहने देते हैं। आ, हम लोग क्या कहेंगे कि उसको सॉल्व कीजिएगा तो अपने आप वो आपके पास आ जाएगा, है ना। और एक बहुत ही फंडू तरीका होता है होमोजेनाइजेशन। होमोजेनाइजेशन में क्या करते हैं, होमोजेनाइजेशन में हम पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की कंबाइंड इक्वेशन लिखते हैं। कैसे सर, कैसे, क्या चीज लिखते हैं इसमें? तो क्या होता है बच्चों कि मान लीजिए कि एक टू डिग्री कर्व है, जैसे टू डिग्री कर्व है और कोई बोलता है कि सर टू डिग्री कर्व है और एक स्ट्रेट लाइन है, है ना, और हमें क्या है ना सर कि ये देखना ध्यान से, हम लोग क्या कह रहे हैं कि टू डिग्री कर्व है और एक स्ट्रेट लाइन है, इसके इंटरसेक्शन पॉइंट आ गए दो ए बी, और हमें मान लो कि combined equation of the line लिखनी है passing through origin and A and passing through origin and B. फिर से सुनिएगा, इस तरह के सवाल बड़े आते, मतलब अभी तक तो कम ही आते हैं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये बोल सकता हूँ ज्यादा अच्छा है। तो हम लोग बोल सकते हैं क्या कि there is a curve and there is a line, और कोई मेरे को बोलता है कि सर अब ना हमें एक पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन लिखनी है जो ओरिजिन और इन पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास कर रहा है ना, ओरिजिन और पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ए और बी से पास कर रहा है। सिंपल काम करेंगे, हम इस लाइन की हेल्प से इस कर्व को होमोजेनाइज कर देंगे। जैसे मान लो ये टू डिग्री कर्व है, ऐसा है टू डिग्री कर्व है ना, और लाइन ये है, तो इसमें सिंपल और बेसिक काम क्या करना है कि पहले कांस्टेंट को उधर ले जाकर डिवाइड कर दो, है ना। जैसे सबसे पहले कांस्टेंट को उधर ले जाओ, L X plus M Y, ये कैसे आता है, क्यों होता है, क्या है इसके पीछे का रीजन, वो सब क्लासेस में एक्सप्लेन होती हैं, अभी हम इतना समय नहीं लगा सकते इसमें, है ना। तो हमने बोला कि n यानी कांस्टेंट टर्म को पहले दूसरी साइड ले जाइएगा, है ना, और फिर n से डिवाइड कर लीजिएगा माइनस एन से, और यहां से माइनस एन से डिवाइड करने के बाद वन टाइप की क्वांटिटी निकाल लीजिएगा, जो कि हमने कहीं निकाली होगी, देखिएगा ये निकाल ली है ना। अब हम लोग क्या करेंगे कि इस कर्व को टू डिग्री कर्व बनाएंगे with the help of this. जैसे देखिए A X square two H X Y B square B Y square, ये सब दो डिग्री कर्व है, तो इसको छोड़ दीजिए बढ़िया तरीके से। लेकिन टू जी एक्स एक डिग्री के है, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे two g x into one, और वन को उठा के यहां से चिपका देंगे L x plus M Y upon minus N, फिर two F Y into one है ना, इंटू वन, और फिर से हम वन वहां से उठा के चिपका देंगे। अब बोलोगे ये चिपकाने से क्या हो रहा है सर, तो देखना two g x into x, x square दो डिग्री का बन गया, टू जी एक्स एम जो भी है वाई, तो एक्स वाई बना तो दो डिग्री का बन गया। यहां पे भी देखो वाई एक्स और वाई स्क्वायर तो दो डिग्री का बन गया। अब लेकिन सी है, ये जीरो डिग्री है, तो यहां हम वन के स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे। वन का स्क्वायर मतलब L x plus M Y upon minus N के होल स्क्वायर से। अब इसको ओपन करोगे तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और एक्स वाई आ जाएगा, तो यानी ये दो डिग्री का इक्वेशन बन जाएगा फाइनली। इसको देखने में बहुत भारी भरकम लग रहा है, बट आप जब एल एम एन पता होगा, ए बी सी पता होगा तो बहुत सिंपल आएगा, है ना। तो ये जो बनेगा ना, यही इन दोनों पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन बन जाती है ना। ये कैसे होता है इसके बेसिक में हम नहीं जा रहे, बट हाँ इस तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं। और ये मेरे ख्याल से इसका लास्ट पेज था, राइट। तो देख लीजिएगा, इसके साथ संकल्प पीवाई की सीरीज डेफिनेटली कर लीजिएगा, that is definitely going to help you guys. और ये मेरे ख्याल से रिकॉर्डिंग में थोड़ा सा फास्ट भी हो गया हमारा काम, है ना। आ, आगे भी शायद हम शायद रिकॉर्डिंग मोड पे ही आ, आगे वाले लेक्चर्स अपलोड करेंगे, तो आप बिल्कुल आ, प्यार बनाए रखिएगा और काम करते रहिएगा, क्योंकि समय बहुत कम है, तो इसलिए ज़्यादा ज़्यादा जल्दी हम लोग इस चीज़ को काम करेंगे, है ना। तो आगे आने वाले भी जो हम लोग वीडियोस रखेंगे, शायद मोस्टली हम शायद रिकॉर्डेड ही फॉर्मेट में रखें, क्योंकि कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम भी चल रही है उस टाइम पे, कुछ चीज़ हैं। तो ठीक है, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में जो कि सर्कल का होने वाला है। Thank you very much.